Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi और ये हमारी नई वीडियो सीरीज है जिसमें हम बात करने वाले हैं SSC MTS 2023 में हुए एग्जाम में mts 2023 के जो क्वेश्चंस पेपर थे उसमें जो error detection के जो क्वेश्चंस थे हम उनका डिस्कशन इस वीडियो में करने वाले हैं। तो अभी इस वीडियो सीरीज में हम लोग SSC MTS 2023 में जितने भी पेपर्स हुए हैं उन सब में जितने भी error detection के क्वेश्चंस हैं उनका डिस्कशन हम करने वाले हैं। आप में से कई लोग का सवाल या डाउट ये होगा कि सर SSC MTS हमें करना चाहिए, मैं तो CGL की तैयारी कर रहा हूं, मुझे क्यों mts के क्वेश्चन करने चाहिए। देखो, पहली बात, बहुत सारे लोगों के मेरे पास डाउट आते हैं, जैसे कि कुछ लोग पूछते हैं कि सर आपने जो पढ़ाया है क्या वो CGL के लिए इनफ है? बिल्कुल इनफ है, जितना मैंने आपको इस कोर्स में करवाया है वो आपके एग्जाम्स के लिए बिल्कुल इनफ है। फिर कई लोग पूछते हैं कि सर आपने जो ग्रामर करवाई है क्या वो सिर्फ टीयर वन के लिए है या टीयर टू के लिए है? तो मेरे दोस्त, ग्रामर के जितने भी चैप्टर्स हमने करे हैं, चाहे वो नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब जितने भी करे हैं, वो आपके ना टीयर वन, टीयर टू कोई भी टीयर हो सभी को ध्यान में रख के करे गए हैं। और ग्रामर के कॉन्सेप्ट में ऐसा कुछ नहीं होता कि ये चीज़ आपकी टीयर वन में पूछी जा सकती है, ये चीज़ आपकी टीयर टू में पूछी जा सकती है। जो डिफरेंस हो सकता है वो क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन में हो सकता है, कॉन्सेप्ट में नहीं हो सकता। कोई भी वही कॉन्सेप्ट टीयर वन में पूछा जा सकता है, वही कॉन्सेप्ट टीयर टू में भी पूछा जा सकता है। लेवल ऑफ क्वेश्चंस में कोई डिफरेंस नहीं होता। यदि हम आपको कई बार बताएं ना कि ये क्वेश्चन टीयर वन में पूछा गया था तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये टीयर वन का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऐसा कोई डिफरेंस होता नहीं है क्वेश्चंस में। दूसरी बात, अब बात आती है mts के क्वेश्चंस क्यों लगाने चाहिए। mts के क्वेश्चन आपको इसलिए लगाने चाहिए क्योंकि आप भले ही mts का पेपर ना दें, लेकिन इसमें जो इंग्लिश के ढेर सारे क्वेश्चंस आए हैं उनसे हमारा दो तीन तरीके के फायदे होंगे। एक तो ये पता लगता है कि एसएससी कैसे क्वेश्चंस पूछ रही है, क्योंकि पेपर टीसीएस ही बना रहा है, पेपर का जो लेवल है वही सेट कर रहे हैं, टाइप ऑफ क्वेश्चन वही रहेगा सभी में, तो लेवल डिफरेंस हो सकता है मैक्स टू मैक्स, बाकी चीजें सेम रहने वाली हैं। तो जब बाकी चीजें सेम रहने वाली हैं तो फिर हमें भी भेदभाव क्यों करना है? जब बनाने वाला भेदभाव नहीं कर रहा है तो हम भेदभाव क्यों करें, ठीक। दूसरी बात, आप में से बहुत सारे लोगों का सवाल आता है कि सर हम हम रिवीजन कैसे करें। आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर कॉन्सेप्ट का रिवीजन कैसे करें, ग्रामर पढ़ ली है लेकिन भूल जाते हैं, रिवीजन कैसे करें। तो देखो, रिवीजन करने का जो बेस्ट तरीका होता है वो प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस ही होती है। और बेस्ट क्वेश्चंस कौन से हैं? बेस्ट क्वेश्चंस वही हैं जो एसएससी पूछ रहा है। एसएससी कौन से पूछ रहा है? जो इन एग्जाम्स में आपको क्वेश्चंस दिख रहे हैं, यही क्वेश्चंस एसएससी पूछ रहा है। तो इसमें ऐसा कुछ बात ही नहीं है जो आपको ऐसा लगे कि नहीं ये तो mts का है, chsl का है, cpo का है। नहीं, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। और इससे फायदा क्या होगा, हमारे ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स रिवाइज होंगे। रिवीजन के लिए ये बेस्ट तरीका होता है किसी भी एग्जाम, रिसेंट एग्जाम में कंडक्ट किए गए एग्जाम, किसी भी एग्जाम, रिसेंट एग्जाम के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको प्रैक्टिस कराना बेस्ट होता है हमारे लिए। समझ में आई बात?
तो शुरू करते हैं mts 2023 के क्वेश्चंस की बात। पहला क्वेश्चन कह रहा है, throughout my career as a journalist I covered many important stories and interviewed numerous individuals which allow me to share important information and insights with my readers. So it's a very big question. आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं ना mts का सवाल है, तो mts का सवाल है फिर भी आपके काम का है, देख सकते हो इतना बड़ा सवाल है। पर पकड़ते हैं इसमें एरर क्या होनी चाहिए। कह रहा है throughout my career, throughout my career as a journalist, बिल्कुल ठीक है। जर्नलिस्ट क्या है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ में आर्टिकल ए का प्रयोग बिल्कुल ठीक है। आई कवर्ड क्या? मैनी इंपॉर्टेंट स्टोरीज, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड इंटरव्यूड क्या? न्यूमरस इंडिविजुअल्स, बहुत सारे इंडिविजुअल्स का हमने इंटरव्यू किया, ठीक है। विच अलाउ, विच के साथ में क्या, यहाँ पे क्या है? प्लूरल है, प्लूरल के बाद में क्या है? प्लूरल वर्ब है, ठीक है। Me to share important information and insights with my readers. तो देखो इसमें एक बात ध्यान से समझो कि इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है, इंफॉर्मेशन क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। इंफॉर्मेशन क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। और अनकाउंटेबल नाउन के साथ में आप कभी भी इनकाउंटेबल नाउन है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ में आप को कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं। तो यानी कि अगर कहीं पर आपको इंफॉर्मेशंस लिखा दिखता है तो ये भी ठीक है, और सॉरी ये गलत है, इंफॉर्मेशंस लिखा दिखता है तो ये इनकरेक्ट होगा, ठीक है। यदि कोई मैनी इंफॉर्मेशंस कह देता है या मच इंफॉर्मेशन कह देता है तो वो भी गलत होगा, समझे। तो इंफॉर्मेशन लिखना सही है and insights with my readers, ठीक, क्लियर हो गई बात। तो अभी यहां पर एज सच कोई विजिबल एरर नहीं है, ऐसी एरर कोई नहीं है जो आपको बहुत दूर से दिख जा रही हो, ठीक है। अब एरर है क्या, ध्यान से पढ़ते हैं। Throughout my career as a journalist I covered, मैंने कवर किए, वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी सेंटेंस हमारा ये पास्ट इंडेफिनिट का है, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट का है। Many individual, many important stories cover करी और आगे भी इंटरव्यूड लिखा हुआ है, यानी ये भी पास्ट इंडेफिनिट में है। क्या किया? Interviewed numerous individuals which allow me. जब आप अलाउ मी यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग कर रहे हो तो इसका मतलब ये सेंटेंस किसमें जा रहा है? ये सेंटेंस आपने बना दिया प्रेजेंट इंडेफिनिट में, ठीक है। आपका सब्जेक्ट नो डाउट विच के, विच का एंटीसीडेंट नो डाउट आपका प्लूरल है, आपने वर्ब प्लूरल लगाई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सेंटेंस हो गया हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का। क्या हमारा पूरा वाक्य प्रेजेंट इंडेफिनिट में है? नहीं। Throughout my career as a journalist I covered past indefinite many important stories and interviewed past indefinite numerous individuals, ठीक, which allow me, which allow me की जगह क्या आएगा? Which allowed me. तो अलाउ मी नहीं आएगा, क्या आएगा? Which allowed me.
ठीक है, क्योंकि आपको एक बात ध्यान देनी है, क्या प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज कब करते हो आप? प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज आप कोई फैक्ट, कोई परमानेंट ट्रूथ, ये सब बताने के लिए आप करते हो। और पास्ट इंडेफिनिट का यूज कब करते हो आप? पास्ट इंडेफिनिट का यूज पास्ट की कोई घटना को एक्सप्रेस करने के लिए, पास्ट की एक घटना को एक्सप्रेस करने के लिए आप करते हो। समझ गए? ये क्या है? एक घटना की बात बता रहा है, वो अपनी हैबिट नहीं बता रहा है। यहां पर कोई हैबिट नहीं बता रहा है, कोई फैक्ट नहीं बता रहा है, कोई यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं बता रहा है। वो सिंपल सी एक घटना बता रहा है कि मेरे पूरे करियर में मैंने बहुत सारे जर्नलिस्ट को कवर किया है, एज ए जर्नलिस्ट मैंने बहुत सारी इंपॉर्टेंट स्टोरीज को कवर किया और इंटरव्यू किया बहुत सारे इंडिविजुअल्स को, जिसकी वजह से मुझे which allowed me to share important information and insights with my readers. ठीक है, तो यहां पर अलाउड होगा, अलाउ नहीं होगा। ठीक है, अलाउड हो जाएगा यहां पर, तो एरर जो है वो आपके पार्ट वन में आ जाएगी। ठीक है, it will be throughout my career as a journalist I covered many important stories and interviewed numerous individuals which allowed me to share important information and insights with my readers. अब इसमें किसी को कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई क्यों हो रहा है यहाँ पर आपका अलाउड? क्योंकि वाक्य हमारा पास्ट इंडेफिनिट में है। ठीक है, तो इवन दो ये mts का सवाल है बट अच्छा क्वेश्चन है। देखो कोई भी जब ग्रामर का लंबा सेंटेंस लिख देता है तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है हमारे लिए एरर पकड़ना। ठीक है, क्लियर हो गई बात, आंसर हो जाता है हमारा पार्ट वन। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं। कहता है Harsh says that his sister loves to play harmonium. ठीक है, अब आप इस वाक्य को देखिए, हरीश सेज, हरीश क्या है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, सिंगुलर काउंटेबल के नाउन के साथ में वर्ब के साथ एस या ईएस लगा। ठीक, यानी कि वाक्य हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये प्रेजेंट में है तो आगे का वाक्य भी प्रेजेंट में रहेगा। हिज सिस्टर भी सिंगुलर है तो लव भी सिंगुलर है, कोई दिक्कत नहीं है। टू प्ले हारमोनियम लिखा है आपने। ठीक है, एक जो रिसेंट एग्जाम्स में मैंने एक बहुत बात नोटिस करी है वो ये कि एसएससी ने कुछ चैप्टर से बहुत क्वेश्चन सवाल पूछे हैं, उनमें से एक चैप्टर है हमारा आर्टिकल्स। तो अगर आप लोग अगले एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग आर्टिकल्स को जरूर ध्यान से पढ़िए, क्योंकि अभी रिसेंट में मैंने जितने भी एग्जाम के पेपर्स करवाए हैं, चाहे सीजीएल के मैंने करवाए हों, cpo के कराए हों या chsl के कराए हों, और मैं अब mts के करवा रहा हूं, सभी एग्जाम के पेपर्स में एक बात मैंने बहुत कॉमनली देखी है कि उन्होंने आर्टिकल से बहुत सारे सवाल पूछे हैं। ठीक है, तो ये बात आपको जरूर ध्यान रखनी है और आर्टिकल्स को अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से कवर करना है, आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं आर्टिकल्स की, तो आर्टिकल्स में एक सिंपल सी बात आपको ये ध्यान देनी है कि कहीं पर भी अगर आपको सिंगुलर अगर कहीं पर भी आपको सिंगुलर, सिंगुलर काउंटेबल नाउन, ठीक है, अगर कहीं पर भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन आपको दिखती है तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि उसके पहले आप आर्टिकल ए या फिर एन का प्रयोग करेंगे। आर्टिकल द का प्रयोग कब करते हैं? जब वो डेफिनेट आर्टिकल होता है। ये आर्टिकल द क्या है? डेफिनेट आर्टिकल है। आर्टिकल द क्या है? डेफिनेट आर्टिकल है, ठीक। और आर्टिकल ए और एन कैसे आर्टिकल हैं? इनडेफिनेट आर्टिकल हैं, ठीक। क्लियर हो गई बात, समझ में आई? अब जब इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको आर्टिकल्स चैप्टर की समझ होना अत्यंत आवश्यक है। अगर आपको आर्टिकल चैप्टर की समझ नहीं है तो इसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है, you might not understand this concept well, ठीक है। समझिए, आर्टिकल्स जो हैं ए और एन इनडेफिनिट आर्टिकल हैं। इनडेफिनिट आर्टिकल क्या होता है? जब तक कोई चीज डेफिनिट नहीं है। आई मेट अ बेगर, तो ये इनडेफिनिट है। मैं एक बेगर से मिला, कौन सा बेगर था, क्या नाम था उसका, कोई जानकारी नहीं है। But I met the beggar who stands on that, who stands on Hanuman Chowk. तो अब मैं एक पर्टिकुलर बेगर की बात कर रहा हूं जो कि हनुमान चौक पे खड़ा होता है, तो अभी वो डेफिनिट हो गया। बात समझ में आ गई? तो जो डेफिनिट है वो आपका आर्टिकल द है और इनडेफिनिट जो है वो आर्टिकल ए और एन है। और यदि आपको कहीं पर भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन दिखता है, जैसे इस सवाल में आप देखा जर्नलिस्ट लिखा हुआ है, जर्नलिस्ट क्या है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन, लेकिन इसके पहले आर्टिकल ए लगा हुआ था, तो ये सही है। तो कहीं पे भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन दिखता है तो आपको तुरंत उसमें आर्टिकल्स देखना पड़ेगा, आर्टिकल का प्रयोग देखना पड़ेगा कि क्या यहां पर आर्टिकल तो नहीं आएगा। बात समझ में आ गई? अब सवाल आता है कि यहां पे जो बात आती है, सवाल आता है कि आर्टिकल का प्रयोग before the name of music instrument, ठीक है, use of article before the name of music instrument. तो use of article before the name of music instrument में अब आपको ये समझना है कि यहां पे आर्टिकल ए आएगा या आर्टिकल द आएगा, ठीक है। तो अब यहां पर अगर आप लिखो कि Harish says that his sister loves to play a harmonium, यदि आप लिख दो कि Harish says that his sister loves to play a harmonium, तो इसका मतलब ये निकलता है कि उसकी बहन, हरीश कहता है कि उसकी बहन को एक हारमोनियम बजाना पसंद है।
ठीक है, वो कह रहा है कि उसको एक हारमोनियम बजाना पसंद है, ठीक है। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि कोई एक इन जनरल हारमोनियम बजाना नहीं पसंद है, उसे सारी हारमोनियम्स बजाना पसंद है। आप यहाँ पे as a whole group of harmoniums a category की बात कर रहे हो, इसलिए आप आर्टिकल ए नहीं लगाओगे, आर्टिकल दा का प्रयोग होगा यहाँ पर, ठीक है। तो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स के नेम के पहले आप आर्टिकल दा का प्रयोग करते हो, डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग आप करते हो, इसलिए यहां पर आर्टिकल दा का प्रयोग होगा हारमोनियम के पहले। It will be Harish says that his sister loves to play the harmonium, ठीक है, play the play the piano, play the harmonium, play the tabla, ठीक, बात समझ में आ गई। आ हारमोनियम लिखोगे तो वो इनडेफिनिट सेंस आता है, विच इज नॉट फाइन, ठीक है, बात समझ में आ गई। चलो ठीक है, तो हारमोनियम में एरर हो जाता। अगले पे आते हैं। All these things happen because she do not pay pay heed to my words. इसमें आपको एरर बतानी है। आप में से जो भी लोगों ने प्रैक्टिस अच्छे से कर रखी होगी अब तक एरर पकड़ ली होगी। क्या कॉन्सेप्ट है? कंसेप्ट ये है कि अगर वाक्य में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग हुआ है, अगर वाक्य में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग हुआ है तो यदि सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है, ठीक है, और असर्टिव है, तो आप वर्ब के साथ एस या ईएस का प्रयोग करते हैं। यदि सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो आप वर्ब के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। अगर वाक्य हमारा निगेटिव हो गया तो हमें डू या डज का प्रयोग करना पड़ता है। तो सिंगुलर के साथ में आपको डज के साथ में नॉट के साथ में वर्ब फर्स्ट का प्रयोग करना पड़ता है। और अगर प्लूरल का प्रयोग हो जाता है तो डू के साथ में नॉट बस उसके साथ वर्ब फर्स्ट आ जाता है। बात समझ में आ गई? ठीक, तो यानी प्लूरल है तो डू, सिंगुलर है तो डज। वाक्य में सब्जेक्ट क्या है हमारा? शी, तो शी के साथ में क्या आएगा? सिंपल सी बात हो गई यहाँ पर, तो हो जाएगा यहाँ पे answer B part. All these things happen because she does not know, does not pay heed to my words. Heed मतलब ध्यान देना। The, to, the boy told his mother that he saw the most tall giraffe at the zoo. अब इसमें इस तरीके के क्वेश्चन में आपको पूरे सेंटेंस को ही करेक्ट करना है, ठीक है। आपने देखा the boy told his mother that, आपने देखा ये पास्ट में लिखा है तो ये भी पास्ट में है, कोई दिक्कत नहीं है। द मोस्ट टॉल जिराफ है आपने लिखा हुआ है एट द जू। अब आप देखिए यहाँ पर द मोस्ट टॉल, अगर आप कहीं पर भी मोस्ट टॉल देख रहे हो, अच्छा एक बात और ध्यान देनी है आपको कि अगर आपको सेंटेंस में कुछ चीजों का प्रयोग दिखे, जैसे कहीं पर अगर आपको इन्वर्जन का प्रयोग दिख रहा है, अगर कहीं पर आपको कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग दिख रहा है।
कहीं पर आपको सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग दिख रहा है, ठीक है, कहीं पर आपको एज सून एज का प्रयोग दिख रहा है, नो सूनर का प्रयोग दिख रहा है, ठीक है। तो जब भी इस प्रकार की चीजें दिखें आपको तो आपको आपके कान खड़े हो जाने चाहिए, आपको तुरंत एक बारी नजर तो फिरानी ही चाहिए, आपको तुरंत ध्यान देना चाहिए कि अच्छा कुछ इसमें से तो एरर नहीं है। हो सकता है इसमें से एरर ना हो, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, बट प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है क्योंकि कई बार एग्जामिनर यहीं से क्वेश्चन पूछ रहा होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है द मोस्ट टॉल, आपको पता है मोस्ट टॉल नहीं होगा, सही होगा टॉलेस्ट, ठीक है, मोस्ट लिखना गलत है, ठीक। The boy told his mother that he saw the more taller giraffe. आपने यहाँ देखा मोर और टॉलर एक साथ आया है, नहीं होगा, यहाँ पर ना मोर आएगा ना टॉलर आएगा, क्योंकि यहाँ पर कंपैरिजन दो चीजों में नहीं है। अगर दो चीजों में कंपैरिजन होता है तब आप कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं, साथ ही साथ आप कभी भी डबल कंपैरेटिव का प्रयोग नहीं करते, ठीक। यहाँ आपने मोस्ट टॉलर लिखा है तो ये तो कंपैरेटिव भी हो गया, सुपरलेटिव भी हो गया, ये भी पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर आपने मोस्ट भी लिखा है और टॉलेस्ट भी लिखा है, तो जिस प्रकार डबल कंपैरेटिव का प्रयोग नहीं होता है उसी प्रकार डबल सुपरलेटिव का प्रयोग भी नहीं होता है, तो डबल सुपरलेटिव का प्रयोग भी इनकरेक्ट है। सही क्या होगा हमारा third, the boy told his mother that he saw the tallest giraffe at the zoo, ठीक। Next, please explain me how this plan did not work, ठीक है, लिखा है please explain me how this plan did not work. तो बात समझिए ध्यान से, आपने लिखा प्लीज एक्सप्लेन मी हाउ, यहां पर एज अ कंजंक्शन प्रयोग हो रहा है, ठीक। दिस प्लान ये हो गया हमारा, इसका सब्जेक्ट हो गया, डिड नॉट, डिड के साथ में क्या आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ वर्क आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज एक्सप्लेन मी लिखा हुआ है, समझिए ध्यान से, एक्सप्लेन मी नहीं होता है, सही होगा explain to me, please explain to me is the correct form. आपको यहाँ पे टू प्रीपोजिशन की आवश्यकता है जो कि यहाँ यूज हो जाएगी, it will be please explain to me, A will be the correct answer. Please explain to me how this plan did not work, ठीक है, बात समझ में आ गई। चलो, in America most of the people can speak the English well. Again मैंने आपको बताया क्या कि आर्टिकल्स से बहुत सवाल पूछे गए हैं, ठीक है। इन अमेरिका कोई दिक्कत नहीं है, मोस्ट ऑफ द पीपल सही लिखा है, कैन स्पीक द इंग्लिश. ध्यान दीजिए कभी भी आर्टिकल द का प्रयोग नेम ऑफ लैंग्वेज के पहले नहीं करते हैं, नेम ऑफ लैंग्वेज के पहले आप नहीं करते हैं, ठीक है, ये इनकरेक्ट होता है, ठीक। अगर आप द इंग्लिश लिखते हैं तो इसका मतलब हो जाता है ब्रिटिशर्स।
ठीक है, जब आप द इंग्लिश लिखते हैं तो इसका मीनिंग होता है ब्रिटिशर्स। तो कभी भी आज जैसे I can not say I am I am a teacher of the English, no, I am a teacher of English, not the English. तो कभी भी नेम ऑफ लैंग्वेज के पहले आर्टिकल द का प्रयोग नहीं होता, एरर हो जाएगा पार्ट ए में। You can not say the English well. In America most of the people can speak English well, the English well नहीं होगा। ठीक, next, she performed the dance routine perfect, impressing everyone. ठीक है, it is saying she performed the dance routine perfect, impressing everyone. क्या होगा इस सवाल में? शी आपने लिखा सब्जेक्ट है, सिंगुलर हो गया, परफॉर्म्ड वर्ब की second form, sentence past indefinite में कोई दिक्कत नहीं है। क्या परफॉर्म किया? द डांस रूटीन, क्योंकि एक पर्टिकुलर डांस रूटीन की बात हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। परफेक्ट विच इंप्रेस्ड एवरीवन, मतलब इंप्रेसिंग एवरीवन, ठीक सही लिखा हुआ है। आपने यहाँ लिखा परफेक्ट, ठीक है, how are you, I am perfect, how is this work, this is perfect. But आपने लिखा performed the dance routine perfect, तो यहाँ आप परफेक्ट जो है वर्ब को क्वालिफाई करने की कोशिश कर रहा है, वर्ब को क्वालिफाई करने की कोशिश कर रहा है। जब ये वर्ब को क्वालिफाई करने की कोशिश करेगा तो आपको यहाँ क्या चाहिए रहेगा? एडवर्ब। आपको समझना एक बात ध्यान से कि अगर कहीं पर नाउन लिखा है तो नाउन के साथ में यदि आप एल वाई लगाते हो तो बनता है एडजेक्टिव, ठीक। और यदि आप एडजेक्टिव के साथ में एल वाई लगाते हो तो बनता है एडवर्ब, ठीक है। बात समझ में आ गई? नाउन के साथ एल वाई लगाओगे तो एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगाओगे तो adverb. For example, he is a miser. Miser क्या है? माइजर आपका नाउन है, ठीक। तो माइजर के साथ एल वाई लगाओगे तो आएगा miserly, and it is an adjective. समझ गए? ठीक है, तो यहां परफेक्ट की जगह क्या आएगा? परफेक्टली, ठीक। So it will be she perform the dance routine perfectly impressing everyone. ठीक है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए इस सवाल में। सारे क्वेश्चन अभी तक बहुत अच्छे हैं, कोई भी इग्नोर करने वाला सवाल नहीं है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके सीजीएल एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं। अगला सवाल कहता है perhaps my family visit the Taj Mahal next month. ठीक, again article the, use of Taj Mahal, तो ध्यान देना है आर्टिकल द का प्रयोग before the names of historical buildings किया जा सकता है। नेम्स ऑफ हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स, ठीक है, before the names of historical buildings article the का प्रयोग किया जा सकता है। The Taj Mahal, the Qutub Minar.
ये सारे सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो perhaps my family visit the Taj Mahal next month, next month, ठीक है। एक बात और समझिए, फैमिली क्या है? फैमिली आपका कलेक्टिव नाउन है, ठीक है, क्लियर। यदि मैं आपसे पूछूं कि यदि आपको कहीं पे लिखना है तो आप क्या लिखोगे? माय फैमिली इज और आर वेरी इंटरेस्टिंग, तो आप क्या लिखोगे? My family is very interesting और are very interesting. Family is a singular, singular treat होता है इसको, कलेक्टिव है लेकिन सिंगुलर ट्रीट होगा तो इज आता है, आर नहीं आएगा, नहीं तो कोई डाउट होगा नहीं किसी को, ठीक। कह रहा perhaps my family visit the Taj Mahal next month, next month अगले महीने, ठीक। जब आप अगले महीने की बात करते हो, जब आप अगले महीने की बात करते हो तो इसका मतलब सिंपल सा हो जाता है कि आप फ्यूचर टेंस की बात कर रहे हो, फ्यूचर की बात कर रहे हो, ठीक है। एक तो ये बात हो गई, ठीक। दूसरी बात, मान लीजिए कई बार हम प्रेजेंट इंडेफिनिट से भी फ्यूचर के फिक्स्ड एक्शन को एक्सप्रेस कर देते हैं, इसमें कोई, इसमें तो डाउट है नहीं किसी को। टेंसेस में हमने पढ़ा है कि फ्यूचर के फिक्स्ड एक्शंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम प्रेजेंट इंडेफिनिट का प्रयोग भी कर देते हैं। जैसे ही कम्स नेक्स्ट वीक, तो आ रहा है, कंफर्म है, ठीक है, उस तरीके से भी कर दिया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब ये सिंगुलर है तो एटलीस्ट यहां पे विजिट तो आना ही चाहिए था, है कि नहीं? तो इसका मतलब ये तो गलत ही है, यानी कि एरर तो पार्ट बी में है ही, ठीक है। बाकी जब हम करेक्ट कर ही रहे हैं तो हम विल विजिट ही लगा देते हैं, क्योंकि उसी से फ्यूचर का परफेक्ट टेंस आ जाता है, सेंस आ जाता है, ठीक है। So my perhaps my family will visit the Taj Mahal next month, ठीक है। और चूंकि फिक्स्ड प्लान नहीं है, आपने खुद लिखा हुआ है परहैप्स, यानी कि फिक्स्ड एक्शन नहीं है, पक्का नहीं है, परहैप्स लिख रहे हो तो विल कह दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Harsh told me in the morning that Gaurav will come tomorrow. Again, uh, days of parts of days के पीछे पहले आर्टिकल दा का प्रयोग, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So Harish told me in the morning that Gaurav will come tomorrow, ठीक है। अब आप कहोगे कि यहाँ सर टुमारो लगा हुआ है, विल लगा हुआ है, इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत है। हरीश सिंगुलर सब्जेक्ट है, टोल्ड पास्ट इंडेफिनिट, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। इन द मॉर्निंग दैट, अब ये यदि पास्ट में है तो आगे का वाक्य भी पास्ट में ही रहेगा।
आगे का वाक्य भी पास्ट में ही रहेगा, और यदि आगे का वाक्य पास्ट में रहेगा तो विल की जगह क्या हो जाएगा, वुड। ठीक, तो यहाँ विल गौरव नहीं आएगा, वुड आ जाएगा। ठीक है, तो आपको ये बात नरेशन का कॉन्सेप्ट है सिंपल सा कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब, यदि रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच जो है ये भी किसमें आ जाएगी, पास्ट में। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें किसी को। ये, ये अगर यहाँ टोल्ड था, विल की जगह वुड हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। He told me that he goes to the market to buy a laptop. He told me that he goes to the market to buy a laptop. आप देख सकते हो कि आपने यहाँ द मार्केट लिखा हुआ है, यहाँ अ लैपटॉप लिखा हुआ है, आर्टिकल्स का यूज हो रहा है। ठीक है, ठीक हो रहा है क्योंकि पर्टिकुलर मार्केट गया है और कोई अभी डेफिनेट नहीं है कौन सा लैपटॉप लेने गया है, तो अ लैपटॉप भी ठीक है। लेकिन सेम कॉन्सेप्ट अभी हमने पढ़ा क्या कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच भी हमारी पास्ट में होगी। आप देख पा रहे हो यहाँ पर ये टोल्ड है पास्ट में है, तो सॉरी ये टोल्ड है पास्ट में है और ये आपने प्रेजेंट में लिखा हुआ है, तो गोज की जगह क्या आ जाएगा, वेंट। ठीक, to the market to buy a laptop. तो it will be he told me, he told me that he went to market, he went to the market to buy a laptop. ठीक है, clear. He told me that he went to the market to buy a laptop. ठीक, he was carefulest while standing the while sorry while stealing the crown jewels. ठीक है, he was carefulest while stealing, stealing the crown jewels. अब आप यहाँ क्या देख रहे हो, आपने यहाँ केयरफुलेस्ट लगाया हुआ है। ठीक है, हालांकि ये एडजेक्टिव का प्रयोग यहाँ ठीक है। अब देखो आपने यहाँ मोर केयरफुल लगाया हुआ है, मोर क्या है, कंपैरेटिव डिग्री। ठीक, कंपैरेटिव डिग्री का यहाँ कोई काम नहीं है क्योंकि दो लोगों से कंपैरिजन नहीं है। केयरफुलर भी गलत है, मोस्ट के साथ केयर, मोस्ट भी कंपैरेटिव, सुपरलेटिव या कंपैरेटिव ये भी गलत है। मोस्ट केयरफुल, तो अब देखिए यहाँ पर he was carefulest while stealing the crown और यहाँ लिख रहे हो मोस्ट केयरफुल, तो सही जवाब हमारा क्या है, मोस्ट केयरफुल होगा। ठीक, कई लोगों का सवाल यहाँ पर यह आ सकता है कि जब सर टॉल का टॉलेस्ट हो सकता है तो केयरफुल का केयरफुलेस्ट करने में क्या दिक्कत है ना, कह सकते हो आप। लेकिन देखिए ऐसा है कि ग्रामर में ना आ, ऐसा है कि आ, जो सिंगल सिलेबल वर्ड्स हैं, सिंगल सिलेबल मतलब जैसे जब आप टॉल को प्रोनाउंस करोगे तो एक बार प्रोनाउंस करना शुरू करोगे टॉल, एक बार प्रोनाउंस करना शुरू करते हो और एल पे ही खत्म होता है टॉल, है कि नहीं। लेकिन जब आप केयरफुल को प्रोनाउंस करते हो, जब आप केयरफुल को प्रोनाउंस करते हो तो पहले बोलते हो केयर, फिर बोलते हो फुल, केयरफुल। यानी कि आप जब देख पा रहे हो यहां पर कि ये डबल सिलेबल वर्ड है, एक से ज्यादा सिलेबल्स हैं, तो इस इस तरीके के वर्ड्स को हम ईएसटी लगा के सुपरलेटिव नहीं बनाते हैं या ईआर लगा के कंपैरेटिव नहीं बनाते हैं। हम क्या लगाते हैं, मोस्ट या फिर मोर, ठीक है। तो यहां पर मोस्ट, बाकी यहां पर अगर सही देखा जाए तो वेरी केयरफुल लिखना ज्यादा सही था कि he was very careful while stealing, ठीक है। अगला कहता है a soothe voice must convey both confidence and intimacy qualities which can be attributed to a few components. क्या होगा बताइए? A few voice, uh, sorry, a soothe voice लिख रहा है, a soothe voice must convey both confidence and intimacy, must convey both confidence and intimacy uh, qualities which can be attributed to a few components. बताइए what is the correct answer to this word, क्या होगा यहाँ? देखो इसमें आप सिंपली देख पा रहे हो कि आपने यहाँ पे वर्ड यूज किया है सूद, ठीक है। सूद जो है एज अ वर्ड, सूद जो है एज अ वर्ड जो है वो आपका वर्ब है। अगर आप सूद की पार्ट्स ऑफ स्पीच देखें तो वो क्या है, आपका वर्ब है, ठीक है। जैसे इट सूद्स मी, ठीक है, ये क्या है, वर्ब है, ठीक। आप यहां पर यूज कैसे करना चाह रहे हो, ये नाउन है, आप यूज करना चाह रहे हो एज एन एडजेक्टिव, करेक्ट। तो वर्ब को एडजेक्टिव बनाने का तरीका क्या है? वर्ब को एडजेक्टिव बनाने का तरीका है कि उसे पार्टिसिपल बना लिया जाए, चाहे पास्ट पार्टिसिपल बना लीजिए या प्रेजेंट पार्टिसिपल बना लीजिए, जैसी जरूरत हो। यहां पे प्रेजेंट पार्टिसिपल की जरूरत है तो सूद की जगह क्या लिख दें, सूदिंग।
It will be a soothing voice must convey both confidence and intimacy qualities which can be uh, attributed to a few components. ठीक है, तो सूद की जगह पे आ जाएगा सूदिंग वॉइस। क्यों? क्योंकि सूद जो है as a parts of speech verb है, हमें चाहिए एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव सूदिंग है। कहता है it is commonly believed that democracy is the best form of the government. कह रहा है इट इज कॉमनली बिलीव्ड, क्या? इट इज कॉमनली बिलीव्ड, ऐसा कॉमनली बिलीव किया जाता है that democracy is the best form of the government. क्या होगा आंसर इसमें? देखिए यहां पर ऑफ द गवर्नमेंट नहीं होगा, ठीक है, क्यों नहीं होगा? आप यहां पे ऑफ गवर्नमेंट लिखोगे, ठीक है, क्यों लिखोगे? मैंने आपको अभी बताया कि आ गवर्नमेंट कह सकते हो आप। गवर्नमेंट क्या है? गवर्नमेंट क्या है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, ठीक है। अब सिंगुलर काउंटेबल नाउन है तो उसके पहले आर्टिकल्स तो यूज होंगे ही होंगे, चाहे फिर वो ए या एन हो या फिर द हो, दो में से एक आर्टिकल तो यूज होगा ही होगा, है कि नहीं? तो अब आप ये देखिए, आर्टिकल द मैंने आपको क्या बताया, डेफिनेट आर्टिकल। डेफिनेट आर्टिकल का मतलब क्या है? कुछ डेफिनेट हो। वाक्य को देखिए, कह रहा है इट इज कॉमनली, यह सामान्य धारणा है कि डेमोक्रेसी जो है वो एक बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। क्या हम किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं? क्या हम इंडियन गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं या फ्रेंच गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं या चाइनीज गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं? नहीं, हम इन जनरल गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, यानी कि इनडेफिनिट है। कैसा है? इनडेफिनिट। तो जब इनडेफिनिट है तो आप आर्टिकल ए का प्रयोग करेंगे, ना कि द का। तो it is commonly believed that democracy is the best form of government, best form of a government. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है guard over making mistakes by carefully checking the assigned task. Guard over making mistakes by carefully checking the assigned task. क्या होगा इसमें आंसर? देखिए आपने यूज किया है वर्ड यहां गार्ड। गार्ड के साथ में ओवर नहीं आता, क्या आता है? अगेंस्ट। ठीक है, किसी से आप गार्ड करोगे, किसी के ऊपर गार्ड नहीं करोगे। ठीक है, तो it will be guard against, guard against making mistakes by carefully checking the assigned task. ठीक है, guard against the making mistakes by carefully checking the assigned task. तो गार्ड अगेंस्ट लिखना करेक्ट है, ना कि गार्ड ओवर।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। They had two bedrooms, among them one for the girls and one for the boys. क्या आंसर होगा इसमें? उनके पास दो बेडरूम्स थे, एक लड़कियों के लिए और एक लड़कों के लिए। दो प्रीपोजिशंस होती हैं हमारी, एक होता है बिटवीन, एक होता है अमंग। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। बिटवीन यूज होगा दो के लिए और अमंग यूज होगा दो से अधिक के लिए। ठीक है, आपने यहां लिखा टू बेडरूम्स, यदि दो बेडरूम्स की बात कर रहे हो तो बिटवीन आएगा, अमंग नहीं आएगा। एज सिंपल एज दैट। ठीक है, पार्ट फोर्थ में एरर हो जाएगा। ठीक है, तो अमंग आएगा दो से अधिक के लिए, दो की बात है तो between. They had two bedrooms between them, one for the girls and one for the boys. Okay, if he will come early we will leave on time. ठीक है, ध्यान रखिए, पहली बात तो ये कि double future is always avoided. ठीक है, double future is always avoided, यानी कि एक ही वाक्य में, एक ही वाक्य का मतलब समझा करो पहले तो ये, जब भी ये कॉमा लग के वाक्य होते हैं ना, तो ये दो अलग अलग वाक्य होते हैं जो कि कंजंक्शन से जुड़े होते हैं, जैसे कि ये, ठीक है, तो दो अलग अलग वाक्य हैं इस तरीके से जो कंजंक्शन से जुड़े हैं, तो दोनों ही वाक्यों में डबल फ्यूचर का प्रयोग नहीं होगा, फ्यूचर टेंस का प्रयोग नहीं होगा। यदि एक में फ्यूचर होगा तो एक में प्रेजेंट होगा या परफेक्ट होगा। ठीक है, ध्यान दीजिए, तो double future is always avoided, कभी भी डबल फ्यूचर का प्रयोग नहीं करते हो आप। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात, आ, जिस सेंटेंस में कंजंक्शंस का प्रयोग हो रहा है, जैसे कि if, when, as soon as, ठीक है, इनके साथ में विल का प्रयोग नहीं आएगा। ठीक, जैसे यहां इफ आया तो यहां विल नहीं आएगा। If he comes early we will leave on time, simple, खत्म। ये विल का प्रयोग गलत है, ध्यान रखिए, बहुत कॉमनली यूज्ड एरर है, मतलब स्पीकिंग में तो 90% लोग गलत करते हैं और एग्जाम में भी बहुत बार पूछी जाती है, तो ध्यान रखना है। If he comes early we will leave on time. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। AI fiction is a constantly evolving genre that gives us an peek into the potential upsides and downsides of intelligent machines. क्या एरर है इसमें? मैंने आपको बताई एक बात, क्या कि आर्टिकल्स पे बहुत एरर पूछ रहा है एसएससी, आपने देखा यहाँ पे भी आर्टिकल ए या फिर आर्टिकल एन। आर्टिकल ए का प्रयोग हम करते हैं जब यहाँ पे वाउल साउंड आता है, सॉरी क्या बता रहा हूँ, आर्टिकल एन का प्रयोग हम करते हैं जब आपका वाउल साउंड आता है, ठीक, और आर्टिकल ए का प्रयोग करते हैं जब कांस्टेंट साउंड आता है, सॉरी कॉन्सोनेंट साउंड आता है, ठीक है। पीक में कौन सा साउंड है? कॉन्सोनेंट साउंड है। वाउल साउंड क्या होता है? ए ई आई ओ यू, ठीक है, आ आ ई यू वाला। अधिक जानकारी के लिए कंप्लीट कोर्स अवश्य देखें, ठीक है, सिर्फ यहाँ से आइडिया मत लगाओ, कंप्लीट कोर्स देखो, उसमें अच्छे से पढ़ाया हुआ है पूरा। तो पीक में कौन सा कैसा साउंड है? कॉन्सोनेंट साउंड है, तो एन नहीं आएगा, क्या आएगा? ए। तो AI fiction is a constantly evolving genre that gives us gives us a peek into the potential upsides and downsides of intelligent machines. Simple सा एरर जो है वो हमारी अ कॉन्स्टेंटली ठीक है था, ये हो जाएगा अ पीक, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इन्होंने क्या किया है, कमेंट्स में जो जो ऑप्शंस हैं उसमें गलतियां कर रखी हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से इस तरीके के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। जैसे यहाँ इन्होंने अ पोटेंशियल कर दिया है, एन कर दिया है, ये वाला आंसर है, ठीक है। Here despite the setbacks and obstacles we faced, our team rallied together and achieved our goals, which teach us the importance of teamwork, resilience and determination. ठीक है, बताइए क्या होगा answer? Despite the setbacks and obstacles we faced, our team rallied together and achieved our goals, which teach us the importance of teamwork, determination and resilience and teamwork. क्या होगा इसका आंसर बताइए? What is the answer to this question? Despite the setbacks, despite से आप यहाँ पे वाक्य शुरू कर रहे हैं, despite या in spite of दोनों का ही प्रयोग किया जा सकता है, दोनों ही सही हैं। In spite के साथ में ऑफ आता है, despite के साथ में ऑफ नहीं आता है, that is the only difference, ठीक है। Despite the setbacks and obstacles we faced, our team rallied together. Similar concept पे क्वेश्चन ने पहला वाला भी किया था। आप देख सकते हो यहाँ फेस्ड लिखा हुआ है, past indefinite, rallied together past indefinite, achieved our goals past indefinite, which के साथ में आपने लगा दिया टीच, टीच की जगह क्या आ जाएगा? Taught. It taught us the importance of resilience and determination, ठीक है, समझ में आ गई। चलिए, That career competition was the difficultest exam he had ever given. क्या होगा आंसर? सिमिलर कॉन्सेप्ट अभी हमने किया था, क्या जैसे हमने पढ़ा था केयरफुल, तो डिफिकल्ट को भी जब आप प्रोनाउंस करते हो डिफिकल्ट को भी जब आप प्रोनाउंस करते हो, डिफिकल्ट दो भागों में प्रोनाउंस कर पाते हो इसे, तो एक से ज़्यादा सिलेबल का वर्ड है ये भी, यानी कि इसके साथ भी ई एस टी नहीं लगा सकते हैं, क्या लगाना पड़ेगा, सुपरलेटिव डिग्री। तो डिफिकल्टेस्ट लिखना गलत है, ठीक है, मोस्ट डिफिकल्टेस्ट तो कभी नहीं कर सकते क्योंकि डबल सुपरलेटिव हो गया ये, ठीक है, ये भी गलत है। मोस्ट डिफिकल्ट एग्जाम और मोस्ट डिफिकल्ट एग्जाम, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पर लिख रहे हो then, then का प्रयोग कर रहे हो तो कंपैरेटिव डिग्री आना चाहिए, ठीक, वो भी नहीं है तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, बचा क्या चौथा, that career competition was the most difficult exam he had ever given, ठीक। आगे बढ़ते हैं। A lot of adulterants are chemicals that can lead to an range of health problems in both children and adults. Very easy question, अभी पढ़ाया मैंने आपको। आर्टिकल एन का प्रयोग करते हो आप वाउल साउंड के लिए, आर्टिकल ए का प्रयोग करते हो कॉन्सोनेंट साउंड के लिए। तो यहाँ पर क्या है आपका रेंज लिखा है, कैसा है वो, वो कॉन्सोनेंट साउंड है, तो अ रेंज ऑफ हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा सेकंड हमारा, ठीक है। So a lot of adulterants are chemicals that can lead to a range of health problems in both children and adulterants, sorry adults, ठीक है। अगला कह रहा है the ball I kicked went highly in the sky, highly in the sky. देखो दो वर्ड होते हैं, एक होता है हाई, एक होता है हाईली, दोनों ही एडवर्ब हैं। जैसे आई डैश एडमायर यू, ठीक, और एम डैश। तो देखिए जब वर्ब के बाद प्रयोग करना होता है तो आप हमेशा हाई का प्रयोग करते हो, और जब वर्ब के पहले प्रयोग करना होता है तो आप हमेशा हाईली का प्रयोग करते हो, ठीक। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सेंस से भी लगाओ तो भी आप मीनिंग समझ सकते हो आसानी से। आई हाईली एडमायर यू लिखना सही है, एम हाई लिखना ही सही है। हाई मतलब ऊंचाई के लिए, हाईली बहुत अधिक प्रशंसा। तो ये बेसिकली हाइट बताता है और ये आपकी डिग्री बताता है, एक्सटेंट बताता है किसी चीज की। आपको यहाँ क्या बताइए, हाइट चाहिए, स्काई की बात कर रहे हो तो क्या आएगा, हाई, ठीक है। तो the ball kicked went high, the ball I kicked went high in the sky, ठीक, करेक्ट आंसर, क्योंकि आप हाइट की बात कर रहे हो। Why don't you throw this paper on the dustbin, ठीक है, why don't you throw this paper on the dustbin. देखिए आप में से कई लोगों का सवाल आता है कि सर इसको हम डोंट को हम ऐसे क्यों नहीं लिख सकते हैं, why do you not.
देखिए फॉर्मल इंग्लिश में बिल्कुल ऐसे ही लिखना चाहिए, लेकिन ये कोई गलती नहीं है, इस इंग्लिश स्पीकिंग में ये चलता है, ऐसे बोला जाता है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। स्पीकिंग में ये चलता है। Why don't you throw this paper on the dust, why don't लिखना कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे लिखा जा सकता है। ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए ऑन का प्रयोग कब होता है, जब कुछ सरफेस के ऊपर आता है। इन का प्रयोग कब होता है, जब किसी चीज के अंदर आ जाता है। डस्टबिन कैसा है, ऐसा, तो इसके अंदर ही आएगा ना कचरा। ठीक है, तो ऑन द डस्टबिन लिखना गलत है, क्या होगा, इन द डस्टबिन। ठीक, तो why don't you throw this paper in the dustbin लिखना सही है, ना कि ऑन द डस्टबिन। ठीक, after I complete my training program I will have been joining a team of astronauts and preparing to embark on a mission to Mars. तो ध्यान से पढ़िए, समझिए इस क्वेश्चन को और फिर इसमें आंसर हम डिस्कस करेंगे। एक बार ध्यान से इसको पढ़िए आप, क्या कह रहा है देखो, after I complete my training program, तो इसका मतलब क्या हो गया, आपने आई के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया, आई के साथ में, आई के साथ में आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया। ये कब होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, करेक्ट, प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है। तो after I complete my training program, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। I will have been joining आपने लिखा हुआ है, आपको पता है विल हैव, वाक्य में विल हैव का प्रयोग कब करते हैं, विल हैव का प्रयोग हम करते हैं फ्यूचर परफेक्ट में। ठीक है, और विल हैव बीन का प्रयोग कब करते हैं, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में। ठीक है, या फिर फ्यूचर परफेक्ट के पैसिव में भी इसका प्रयोग हम करते हैं। ठीक, फ्यूचर परफेक्ट का प्रयोग कब होता है, by the time you come I will have joined that college, जब तक तुम आओगे तब तक हम ऐसा कर लेंगे। तो इन दैट केस हम यूज करते हैं फ्यूचर परफेक्ट। क्या क्या यहाँ पर कोई वैसा सीन है, या फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का प्रयोग कब करते हैं, जब सिंस या फॉर आता है, वो भी नहीं है यहाँ। पैसिव का प्रयोग कब होता है, जब सब्जेक्ट हमारा पैसिव हो। ज्वाइन कौन करेगा टीम को, मैं, सब्जेक्ट एक्टिव है यानी पैसिव में तो है नहीं। कहने का तात्पर्य है कि विल हैव बीन का प्रयोग गलत है। सही क्या होगा, after I complete my training program, मैं जब अपनी ट्रेनिंग प्रोग्राम कंप्लीट कर लूंगा तो मैं क्या करूंगा, मैं इन एस्ट्रोनॉट्स की टीम को ज्वाइन करूंगा। तो आई विल बी ज्वाइनिंग लिखना सही है, विल हैव बीन की जगह आएगा will be joining. After I complete my training program I will be joining a team of astronauts and prepare.
Preparing to embark on the mission, on a mission to Mars. ठीक है, अब समझ में आ गई, एरर हो जाएगा पार्ट टू में। ठीक, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चार सेंटेंसेस हैं, इसमें से बताना है सही कौन सा है। He is a doctor who specializes in the treating rare disease. He is the only person who can speak five languages fluently. The Mona Lisa is a famous painting by Leonardo da Vinci. I saw the movie that won the Academy Award for the best picture. इसमें आपको गलत बताना है बेसिकली, ठीक है, सही नहीं। तो गलत कौन सा है, ये वाला है, क्योंकि बाकी सही थे। यहाँ पे आ जाएगा आर्टिकल द। क्यों आएगा? क्योंकि आपने इसे फिक्स कर दिया। अगर आप लिखते कि he is what, he is a doctor, क्या है, ही इज अ डॉक्टर, कोई दिक्कत नहीं है। आपने बताया कि वह एक डॉक्टर है, आपने उस डॉक्टर के बारे में अधिक जानकारी नहीं दी, तो वह डॉक्टर डेफिनेट नहीं हुआ, ठीक। लेकिन जब आप उसके बारे में संपूर्ण जानकारी देते हो, तो ऐसा डॉक्टर जो स्पेशलाइज करता है किसमें, रेयर डिसीजेस को ट्रीट करने में, आपने स्पेसिफिक उसके बारे में पूरी जानकारी दे दी, तो ये क्या हो गया, ही इज अ डॉक्टर। कैसा डॉक्टर है, जो रेयर डिसीज को ट्रीट करने में स्पेशलाइज करता है। तो अभी क्या हो गया, एक पर्टिकुलर डॉक्टर हो गया, तो फिर डेफिनेट हो गया, इसलिए आर्टिकल द का प्रयोग ही करेक्ट है, ठीक है। तो हमें क्या ध्यान रखना है, आर्टिकल ए का प्रयोग आप इनडेफिनिट आर्टिकल के सेंस में करते हो, आर्टिकल द का प्रयोग डेफिनेट के सेंस में, ठीक। आगे कहता है I will celebrating new year at my old residence as usual, ठीक। देखिए विल के साथ में क्या आता है, विल के साथ आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये कब यूज होता है, फ्यूचर परफेक्ट, ठीक। और विल के साथ में बी प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म आता है, ये कब आता है, फ्यूचर, सॉरी फ्यूचर परफेक्ट लिख दिया, फ्यूचर इंडेफिनिट, ये आता है फ्यूचर कंटिन्यूअस में, ठीक है। तो आई विल सेलिब्रेटिंग नहीं होगा, आई विल बी सेलिब्रेटिंग होगा, ठीक है। तो I will be celebrating new year at my old residence as usual लिखना करेक्ट है। कोई दिक्कत इस सवाल में किसी को? बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर है यहां तक? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Earlier he was feeling better but things took a turn for the bad. हाँ, things took a turn for the bad. Earlier he was feeling better, ठीक है, आपने यहाँ बेटर लिखा, but things took a turn for the bad.
ये कैसी डिग्री है? कंपैरेटिव डिग्री। ये कैसी है? सुपरलेटिव, सॉरी पॉजिटिव डिग्री। ठीक। अच्छा, कोई चीज मुझे बताओ, फॉर एग्जाम्पल मेरा दूध, मेरी परफॉर्मेंस, ठीक है, मेरी टीचिंग स्किल, मेरा मान लीजिए मैंने पतीले में दूध रखा था, ठीक, अब ये थोड़ा खराब हुआ, उससे और खराब हो जाएगा, है ना, मतलब अच्छे से खराब होती है कोई चीज, कोई भी चीज एक से दो की तरफ जाती है ना, ये कहना चाहता। तो कह रहा पहले वो सही फील कर रहा था, बट थिंग्स क्या हुआ, यू टर्न लिया थी इन्होंने और वो कैसी हो गई, बहुत खराब हो गई। ठीक, तो गुड से बेटर हो सकती है कुछ, और बेटर से बेस्ट हो सकती है कुछ, करेक्ट। बैड से वर्स हो सकती है कुछ, और वर्स से वर्स्ट हो सकती है कुछ, ठीक, दैट्स द होल पॉइंट। तो पहले वो कैसा फील कर रहा था, बेटर फील कर रहा था, यानी गुड से बेटर वो हो चुका था, ठीक। फिर क्या हुआ, थिंग्स ने अचानक से टर्न ले लिया, किसकी तरफ, गुड की तरफ या बैड की तरफ, खराब हुई ना, बेटर से बेटर, यानी कि यहां पर तो वो ऑलरेडी था और खराब हुआ, कितना खराब हो जाएगा, वर्स्ट। समझ में आई? इसको ऐसे ही समझिए। देखिए गुड और बेटर साथ साथ चल रहे थे, वो पहले उसकी तबीयत खराब थी, खराब से बेटर हो गई, अच्छी हो गई, फिर वो अचानक से बैड यू टर्न हो गया, तो बैड से यहां ऊपर आया, ऊपर से फिर वो नीचे गया, अब वो कैसा होगा, सुपरलेटिव डिग्री पे वर्स्ट। समझ में आई बात? और कहने को फिर मैं ये भी कह सकता हूँ कि आपका ये इडियमेटिक है, इडियमेटिकली ऐसे ही यूज होता है कि things took a turn for the worst, ठीक है, he was feeling earlier, he was feeling better, but things took a turn for the worst, ठीक। Sanjana rubbed her eyes hardly. देखिए संजना क्या है, सब्जेक्ट, रब्ड वो past tense, her eyes hard. समझिए हार्ड क्या है और हार्डली क्या है, ठीक। हार्ड, ही वर्क्स हार्ड और he hardly works, same concept आ जाता है यहाँ पे जो अभी हमने हाई और हाईली में पढ़ा था। अगर वर्ब के बाद यूज करोगे तो हार्ड आ जाएगा, वर्ब के पहले यूज करोगे तो हार्डली आ जाएगा, ठीक। तात्पर्य के समझो तो हार्ड मतलब कठोर, कठिन, हार्डली मतलब शायद ही। कहना क्या चाह रहा है उसने, बहुत ज्यादा रब किया आइज को, तो ज्यादा रब किया, वर्ब के बाद यूज करना है, क्या आ जाएगा, हार्ड, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा D part, Sanjana rubbed her eyes hard.
My relatives shall have reached Amritsar by now. क्या होगा इस सवाल का जवाब? My relatives shall have reached Amritsar by now. बताइए, what is the correct answer to this question? My relatives shall have reached Amritsar by now. देखो आपने यहाँ पे अंडरलाइन कर रखा है शैल, रीच्ड और अमृतसर। शैल हैव आ रहा है तो उसके साथ में रीच्ड ही आएगा, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, पास्ट टेंस आएगा। बाय नाउ इसमें भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ है? रिलेटिव्स के साथ में शैल का प्रयोग नहीं होगा, क्या आएगा? विल। क्योंकि देखो आपको ये बात तो पता है कि सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, आप यूज करते हो विल का, ठीक। आई और वी दो मात्र ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनके साथ में आता है शैल का प्रयोग होता है, ठीक, क्लियर। आई और वी दो मात्र ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनके साथ में शैल का प्रयोग होता है, ठीक। ये उल्टा भी होता है। ये उल्टा कब होता है? जब आप किसी चीज को लेकर एकदम सर्टेन हो जाते हो, फिक्स हो जाता है, आप कंफर्म नहीं हो, शायद पहुंच गए होंगे। जब कंफर्म नहीं हो तो फिर शैल लगाने का मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहां पर शैल की जगह क्या आ जाएगा? विल। एक बात और ध्यान रखिए, टेंस चैप्टर में जहां पर मैंने फ्यूचर टेंस पढ़ाए हैं वो जरूर ध्यान से देखिए, दो तीन सवाल हमें फ्यूचर टेंस से मिले हैं। तो जिन्होंने अगर कोर्स नहीं कंप्लीट किया है और एक वीडियोस देख रहे हैं हमारे, तो आर्टिकल्स और टेंस दो चैप्टर जरूर ध्यान से अच्छे से कवर करिए, क्योंकि उनको मैंने आपको कवर कराया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है the new restaurant on Main Street is cheap than the old one. The new restaurant on Main Street is cheap than the old one. आप यहां पर क्या देख रहे हो? Then का प्रयोग, साथ ही साथ न्यू रेस्टोरेंट और ओल्ड रेस्टोरेंट में कंपैरिजन, यानी कि हो क्या रहा है, दो चीजों में कंपैरिजन हो रहा है, ठीक। दो चीजों में कंपैरिजन होता है तो कौन सी डिग्री का प्रयोग होता है? कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग होता है। साथ ही साथ आप यहाँ पे then का प्रयोग भी देख पा रहे हो, ठीक। यदि then का प्रयोग हो रहा है तो उससे पहले क्या आ जाएगा? कंपैरेटिव डिग्री आएगी। तो यहाँ पे चीप की जगह क्या आ जाएगा? चीपर आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे ए हो जाएगा answer, the new restaurant Main Street is cheaper than the old one, ठीक। A night alone in a hotel can, uh, can be lonely prospect. A night alone in a hotel can be lonely prospect. तो ये एक जनरल स्टेटमेंट पास कर रहा है कि अगर एक अकेली रात एक होटल में कैसा प्रोस्पेक्ट हो सकती है, कैन बी अ लोनली, बहुत ही अकेलापन महसूस होगा आपको। तो प्रोस्पेक्ट क्या है, उसके प्रोस्पेक्ट्स अच्छे नहीं लग रहे। प्रोस्पेक्ट आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, प्रोस्पेक्ट आपका जो है सिंगुलर काउंटेबल नाउन है।
ठीक, सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले आपको आर्टिकल ए या फिर एन का प्रयोग करना मस्ट है। तो can be a lonely prospect होगा। ध्यान से समझिए, हमेशा एक बात ध्यान से समझ लीजिए, आर्टिकल्स का प्रयोग आप हमेशा नाउन के लिए करते हो। आर्टिकल्स ए या एन का प्रयोग आप हमेशा नाउन के लिए करते हो, ए या एन या फिर दा, किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नाउन के लिए करते हो। उसके पहले हो सकता है आपने एडजेक्टिव रखा हो, ठीक, तो हो सकता है उसके पहले आप आर्टिकल का प्रयोग कर रहे हो, लेकिन अभी भी आप यूज नाउन के लिए ही कर रहे हो, लेकिन साउंड निर्धारण यहीं से होगा। तो लोनली कॉन्सोनेंट साउंड है तो यहाँ पे आर्टिकल ए आ जाएगा, ठीक है। So a night alone in a hotel can be a lonely prospect, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को? अगला कह रहा है we are living here since the summer of last year. We are living here since the summer of last year, ठीक। आपने यहां क्या यूज किया है? सिंस। अगर वाक्य में आप सिंस या फिर फॉर का प्रयोग करते हो, यदि आप वाक्य में सिंस या फिर फॉर का प्रयोग करते हो तो बहुत ही बेसिक रूल है हमारा क्या, यदि आपने वाक्य में सिंस या फिर फॉर का प्रयोग किया है तो आपको पता है कि किसका यूज करोगे आप, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग करोगे, ठीक है। आपने देखा यहाँ पे आर लगा हुआ था तो प्रेजेंट परफेक्ट हो जाएगा, वी आपका प्लूरल है तो हैव आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा we have been. तो it will be we have been living here since the summer of last, ठीक है, we have been living here since the summer of last year, ठीक है। बात समझ में आ गई, क्लियर है यहां तक? तो we have been living here since the summer of last year will be correct, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Did her friend went to school yesterday? एक बार ध्यान से समझ लीजिए, अगर वाक्य में आपको yesterday, ago, last year, last month, last day, ठीक है, इन सब का यूज आपको देखने को मिलता है तो आप हमेशा पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करेंगे, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करेंगे। आपने यस्टरडे देखा, डिड का प्रयोग बिल्कुल सही है, लेकिन जब भी डिड का प्रयोग होगा तो उसके साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो यहाँ वेंट की जगह क्या आ जाएगा, गो, इट विल बी।
ठीक है। So did her friend go to the school yesterday, clear हो गई बात, ठीक। अच्छा एक बात और समझ लीजिए, गो टू स्कूल लिख सकते हो आप, इसमें ये इडियमेटिकली है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो एरर नहीं है, क्योंकि school, go to the school आप तब लिखोगे जब आप स्कूल का सेंस इन अनदर वे में कर रहे हो, जैसे आप पढ़ने नहीं जा रहे हो, किसी अन्य कार्य के लिए स्कूल जा रहे हो, तो आप द स्कूल लिखते हो। या और आर्टिकल ए या एन का प्रयोग इसलिए नहीं करोगे क्योंकि आप डेफिनेट नहीं ले जा रहे हो, ठीक है। तो गो टू स्कूल लिखना करेक्ट है, इडियमेटिकली करेक्ट है, ठीक। तो बात समझ में आई। आप एक चीज देख पा रहे हैं कि डजेंट मैटर ये mts के क्वेश्चन है या किस एग्जाम के क्वेश्चन है, ये एग्जाम क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल हैं। आपने यहाँ पर कुछ अच्छे कंसेप्ट जरूर सीखे होंगे, जरूर आपको कुछ ना कुछ रिवीजन मिला होगा, कुछ ना कुछ चीजों का बेनिफिट मिला होगा, ठीक है। सो इसी प्रकार हम जितने भी क्वेश्चंस एसएससी ने पूछे हैं आपके SSC MTS 2023 के एग्जाम में, सबका ही डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं धीरे धीरे करके, ठीक है। तो आशा कर रहे हैं जितना आपको पढ़ाया इस वीडियो में समझ में आया होगा। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye.
Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. और इस वीडियो सीरीज में हम पढ़ रहे हैं SSC CHSL 2023 के टीयर वन में, सॉरी SSC CHSL 2023 के एग्जाम में पूछे गए error detection के सारे क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया और यहाँ तक हमने पिछले वीडियो में कर लिया था। अब हम उसी के आगे डिस्कशन शुरू करते हैं और आगे के क्वेश्चंस का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है he is good at playing the guitar than his brother. एक बात तो ये ध्यान रखिए कि आप हमेशा बोलते हो गुड एट समथिंग, ठीक है, आप गुड के साथ में एट प्रीपोजिशन लगाते हो किसी सब्जेक्ट पे, किसी काम में अच्छे होने के लिए गुड एट ही लगता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। He is good at playing the guitar than his brother. आपने यहाँ क्या यूज किया है, देन, देन का प्रयोग किया है। अगर आपने देन का प्रयोग कहीं किया है तो आप हमेशा किसका प्रयोग करोगे, कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करोगे, ठीक है, कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करोगे। साथ ही साथ आप ही और हिज ब्रदर का में कंपैरिजन कर रहे हो, ठीक है, तो he is good at playing playing the guitar than his brother की जगह क्या आएगा, ही इज बेटर, ठीक है, ना कि गुड, यहाँ पे आ जाएगा बेटर, ठीक है। तो he is better at playing guitar, playing the guitar than his brother. अब आप देख सकते हो यहाँ पर कि द गिटार आपने लिखा हुआ है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स के नेम के पहले अभी मैंने आपको पढ़ाया आर्टिकल द का प्रयोग हम करते हैं। कह रहा Mohan is respected by everyone because he works hardly. Mohan is respected, आप देख पा रहे हो Mohan is respected by everyone, यानी कि जो सेंटेंस है वो किसमें है, पैसिव में है। किस टेंस के पैसिव में है, प्रेजेंट इंडेफिनिट के पैसिव में है, क्योंकि इज एम आर के साथ में, इज एम आर के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग इसी में ही करते हैं हम लोग, है कि नहीं। तो Mohan is respected by everyone because he works hardly की जगह क्या आएगा, ही वर्क्स हार्ड, क्योंकि कठिन परिश्रम करता है वो, ठीक है, because he works hard is the correct answer. अभी मैंने आपको बताया था कि अगर आप वर्ब के बाद में प्रयोग करते हो तो आप हार्ड आता है, और वर्ब के पहले प्रयोग करते हो तो हार्डली आता है। पिछले वीडियो में हमने सेम बात पढ़ी थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। They had been dancing for an hour when our dance teacher had arrived. ठीक, एक बात ध्यान से समझिए, आपने यहाँ पे आर्टिकल एन का प्रयोग किया है और आपने यहाँ पे आर लिखा हुआ है, ठीक है। आप में से कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है कि आर है यानी कि कॉन्सोनेंट वर्ड है, फिर भी आपने एन का प्रयोग क्यों किया है। तो आप हमेशा किस पे ध्यान देते हो, प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देते हो।
आप हमेशा किस पे ध्यान देते हो? प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देते हो, ठीक है। और प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देते हो तो आप हमेशा, जब प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देते हो तो अगर वाउल साउंड का प्रोनाउंसिएशन साउंड आ रहा है, जैसे आ आ ई यू वाला साउंड आ रहा है, तो आप आर्टिकल एन का प्रयोग कर सकते हो। तो एन आर लिखना करेक्ट है। अधिक जानकारी के लिए आर्टिकल्स चैप्टर अवश्य पढ़ें, उसमें ये सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करी गई हैं। कह रहा है they had been dancing for an hour when our dance teacher had arrived. तो आप यहां पर देख पा रहे हो कि आपने फॉर के साथ में टाइम फ्रेम लिखा हुआ है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। हैड बीन लिखा हुआ है, यानी कि सेंटेंस किसमें हो गया हमारा? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। ये कौन सा है? Past perfect continuous. When our dance teacher had arrived, तो ये क्या है आपका? पास्ट परफेक्ट, ठीक, बात समझ में आई? तो ये है पास्ट परफेक्ट, ये है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है, बात समझ में आ रही है। पास्ट परफेक्ट टेंस का प्रयोग आप कब करते हो? जब पास्ट की दो बातें आती हैं, जो घटना पहले हुई है उसके लिए पास्ट परफेक्ट, जो घटना बाद में हुई है उसके लिए पास्ट इंडेफिनिट, ऐसे चलता है, ठीक। तो इसी आधार पे they had been dancing for an hour when our dance teacher had arrived की जगह पे हो जाएगा अराइव्ड, क्योंकि वो पहले से डांस कर रहे थे, टीचर बाद में आया, ठीक है। तो यहां पर हैड अराइव्ड की जगह अराइव्ड होगा। जो नियम पास्ट परफेक्ट का है वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस पे भी लागू हो जाता है। जो कार्य पहले से हो रहा है उसे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस से, क्योंकि यहाँ पे फॉर एन आवर था इसलिए पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस लगाना पड़ा, अन्यथा सिंपली पास्ट परफेक्ट टेंस से हो जाता वो, लेकिन फॉर एन आवर लिखा था इसलिए पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस लगाना पड़ गया। अब वो हुआ है तो यहाँ पे पास्ट, यहाँ पे तो पास्ट इंडेफिनिट का ही प्रयोग हम करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट का ही प्रयोग हम करेंगे, इसलिए हैड अराइव्ड नहीं होगा, क्या होगा? अराइव्ड, ठीक। आगे बढ़ते हैं। They will start their journey after the breakfast. They will start their journey after the breakfast. क्या होगा आंसर इसमें? They will start their journey after the breakfast. Simple सी बात है, यहां पे आर्टिकल द का प्रयोग गलत है, ठीक है। Meals of day, meals of day के पहले आप आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हो, ठीक है। You do not use name of art, use, you do not use articles before the names of meals of day, ठीक है। So they will start their journey after breakfast होगा, यानी कि आफ्टर द ब्रेकफास्ट होगा।
ठीक है, so they will start their journey after breakfast लिखना ठीक है, आफ्टर द ब्रेकफास्ट लिखना इनकरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है आफ्टर ब्रेकफास्ट होता है, आफ्टर द ब्रेकफास्ट नहीं होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई? तो आफ्टर द ब्रेकफास्ट लिखना इनकरेक्ट है, आफ्टर ब्रेकफास्ट लिखना करेक्ट है। बात समझ में आई? For an all too brief period between the late 1980s and the late 2000s, a world was characterized by convergence. क्या होगा? For an all, यहां पर वाउल साउंड है, an all too brief period. ठीक है, कब कब? Between the late 1980s and late 2000s, a world was characterized by convergence. ठीक है, क्या होगा आंसर इसमें? अगेन यहां पर भी जो एरर हो जाती है वो आपका आ, वो भी आपकी आर्टिकल्स की ही हो जाती है। अ वर्ल्ड की जगह आ जाएगा द वर्ल्ड। ठीक है, देखो समझो, the world was characterized by convergence, ना कि अ वर्ल्ड। कोई अलग अ वर्ल्ड अगर आप लिख रहे हो, a world was characterized by convergence, तो फिर इसका मतलब हो गया कि एक अलग वर्ल्ड बन गया, बिल्कुल ही अलग वर्ल्ड। अलग वर्ल्ड थोड़ी बना, वर्ल्ड तो वही रहा ना। तो the world was characterized by convergence, ना कि अ वर्ल्ड वाज। कोई अदर वर्ल्ड नहीं बना है, कोई अनदर वर्ल्ड नहीं बना है, अ वर्ल्ड ही है, द वर्ल्ड ही है। तो यहाँ पे भी जो आर्टिकल का प्रयोग है ये इनकरेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो, मैं मैंने शुरू में ही बात कही कि जो रिसेंट एग्जाम्स एसएससी कंडक्ट करा रहा है उन सभी में आर्टिकल्स से बहुत सारे एरर्स पूछे जा रहे हैं। मल्टीपल टाइम्स एसएससी आर्टिकल से एरर पूछ चुका है। कहता I will going on an official tour next week, मैं अगले सप्ताह ऑफिशियल टूर पे जा रहा हूँगा। ठीक, यदि आप ये कहना चाह रहे हैं तो आपने यहाँ पे गोइंग लिखा है, विल लिखा है। मैंने आपको अभी भी बताया था कि विल के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है कब? जब आप फ्यूचर टेंस का प्रयोग करते हैं। जब मैं अभी भी बोल रहा हूँ उसका मतलब पिछले वीडियो में फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करते हैं। और विल के साथ में बी प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है कब? जब आप फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग करते हैं, है कि नहीं? तो यहां पर आएगा I will be going, I will be going on an official tour next week, ये लिखना करेक्ट होगा। I will be going on an official tour next week, ये लिखना करेक्ट है, इसमें कोई एरर नहीं है। आई विल गोइंग नहीं होगा, आई विल बी गोइंग होता है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पर आते हैं। Some private banks pay their employees good. बताइए what is the error in this question, जल्दी से बताइए।
Some private banks pay their employees good. तो इस सवाल में जब आप देख पा रहे हो कि आपने लिखा है सम प्राइवेट बैंक्स, सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है। यदि अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको कि इसके साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेंटेंस अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो फ्यूचर के साथ में आप पे का प्रयोग कर सकते हो, प्रॉब्लम वहां कुछ भी नहीं है। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। दियर एम्प्लॉइज लिखना ठीक है। गुड, गुड जो है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है? पे को। गुड क्या होता है? गुड होता है एडजेक्टिव, तो एडवर्ब क्या होता है? वेल। तो यहां पे गुड की जगह क्या आ जाएगा? It will be some private banks pay their employees, ठीक है, ना कि गुड। चलिए, Jaya said that she will become topper in her class. तो again very basic, very easy, very simple question. इस कॉन्सेप्ट पे हम लोग पहले भी क्वेश्चंस कर चुके हैं, सेम कॉन्सेप्ट पे पिछले वीडियो में हमने सेम क्वेश्चंस करे थे, सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चंस करे थे हमने। इस इस तरीके के सवालों पे मैंने आपको क्या पढ़ाया था कि अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट में रहेगी। तो यहां पर वो लिख रहा है कि Jaya said that she will become topper in her class, तो यहां विल की जगह क्या आ जाएगा? It will be Jaya said that she would become topper in her class. Shelley and Keats are great writers, but I prefer the last. देखिए, शेली एक, कीट्स दो, आर क्योंकि सब्जेक्ट प्लूरल हो गया, ग्रेट राइटर्स कोई दिक्कत नहीं है, but I prefer the last. आपने प्रिफर का प्रयोग कर रहे हो दो में से, शेली पहला है, कीट्स दूसरा है, शेली पहला है, कीट्स दूसरा है, करेक्ट। तो दो हैं आपके, शेली और कीट्स, आपने यूज किया लास्ट का। तो देखिए लैटर का प्रयोग होता है दो के लिए, फॉर्मर का प्रयोग भी होता है दो के लिए। फॉर्मर मतलब पहले वाला और लैटर मतलब बाद वाला। आप शेली और कीट्स में से जब चूज कर रहे हो तो आप दो में से चूज कर रहे हो, और अगर आप दो में से चूज कर रहे हो तो लास्ट नहीं आएगा, क्या आएगा? लैटर, और द का प्रयोग कर सकते हो आप। ठीक है, तो Shelley and Keats are great writers but I prefer the latter one. ठीक है।
Vikram is very stronger than I am. Vikram और आई में कंपैरिजन है, ठीक है, सब्जेक्ट और सब्जेक्ट में कंपैरिजन है तो आई का प्रयोग सही है। वेरी स्ट्रॉन्गर, आपने यहाँ देन का प्रयोग किया हुआ है, देन क्या है आपका कंपैरेटिव डिग्री के लिए यूज होता है देन, तो कंपैरेटिव डिग्री ही आएगा यहाँ, ठीक, कंपैरेटिव डिग्री आएगा तो स्ट्रॉन्गर यहाँ लिखना सही है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो वेरी नहीं आएगा यहाँ, क्या आ जाएगा मच, ठीक है, वेरी नहीं आएगा यहाँ आ जाएगा मच, ठीक है। वेरी का प्रयोग आप करते हो पॉजिटिव डिग्री के साथ, मच का प्रयोग करते हो कंपैरेटिव डिग्री के साथ, ठीक। और यदि आप बात करो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल की, तो उसके साथ में आप वेरी लगाते हो और मच यूज करते हो आप पास्ट पार्टिसिपल के साथ में, ठीक है। तो वेरी इंटरेस्टिंग और मच इंटरेस्टेड, ठीक है, वेरी इंटरेस्टिंग और मच इंटरेस्टेड होता है, तो यहाँ मच स्ट्रॉन्गर हो जाएगा, ठीक। अगला कह रहा है a old woman suddenly woman suddenly laughed sounding just like an amused hen. तो क्या होगा, अ ओल्ड वुमेन, ओल्ड में आपका ये क्या है, वाउल है और वाउल साउंड भी है, तो आप यहां पर ए की जगह क्या आएगा, एन, ठीक है, ए की जगह क्या आ जाएगा, एन, ठीक है। अच्छा मैं अगर ये ये लिखूं, अब क्या आएगा, ए या एन, ये तो वाउल है तो एन आना चाहिए, नहीं, जब आप इसे प्रोनाउंस करोगे तो वन करोगे, वा में वा is not a vowel sound, it's a consonant sound, तो it will be a not an, ठीक है। So an old woman suddenly laughed sounding just like an amused hen, ठीक है। चलो, this is the first time I ate such a tasty cake, this is the first time I ate such a tasty cake. बताइए what is the answer to this question? This is the first time I ate such a tasty cake. What is the correct answer to this question? बताइए। This is the first time I ate such a tasty cake.
बताइए। तो देखिए एरर जो है इसमें पार्ट ए में हो जाएगा। This is the first time I ate. आप यहाँ पर कह रहे हो प्रेजेंट में कि ये पहली बार है जब मैंने ऐसा केक खाया, तो आप शुरू तो आपने प्रेजेंट में किया, आगे आप पास्ट में कर दे रहे हो बात, बात वो कुछ जम नहीं रही है। आप कहना ये चाह रहे हो कि ये पहली बार है जब मैंने इतना टेस्टी केक खाया है, क्योंकि वो साथ ही में होगा ना, पहली बार और वो भी साथ साथ ही होगा ना, पहले को पहली बार पहले नहीं हो सकता ना भाई, अगर कुछ पहली बार कर रहे हो तो वो जस्ट अभी ही होगा ना। तो आई एट की जगह क्या होगा, I am eating, ठीक है। This is the first time I am eating such a tasty cake, ठीक है। I have eaten a such a tasty cake कर सकते हो, अगर आपको पास्ट का बोध देना ही है तो I have eaten कर सकते हो आप, ठीक है। एट लिखना गलत है। This is the first time I have eaten such a tasty cake. इस सवाल को पढ़िए ध्यान से और बताइए what is the error to this question. देखिए क्या कह रहा है, Existentialism has a reputation for being angst-ridden and gloomy, mostly because of its emphasis on pondering the meaningless of existence. Meaningless of existence क्या होगा? Existentialism has a reputation of being angst-ridden and gloomy, mostly because of its emphasis on pondering the meaningless of existence. देखिए ध्यान से समझिए। देखो मैंने लिखा it is a meaningful statement. अगर मैं इसका ऑपोजिट लिखना चाहूं तो मैं लिख सकता हूं it is a meaningless statement, correct. यहां पर मीनिंगलेस क्या है? एडजेक्टिव है। क्यों? क्योंकि ये नाउन के पहले आ रहा है, ठीक। आप क्या लिख रहे हो? The article ऑफ नाउन, यानी कि आप यहां क्या लिखना चाह रहे हो, नाउन ऑफ नाउन लिखना चाह रहे हो, करेक्ट। मीनिंगलेस क्या है, एडजेक्टिव। आपको क्या चाहिए, नाउन। नाउन कैसे बनेगा, इसमें नेस लगा दो, तो it will be the meaninglessness of existence. तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, existentialism has a reputation for being angst ridden and gloomy, mostly because of its emphasis on pondering the meaninglessness of existence. ठीक है, तो मीनिंगलेसनेस आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा हमारा पार्ट वन में, एरर हो जाएगा पार्ट ए में। ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर है। मीनिंगलेसनेस होगा, क्यों? क्योंकि आपको नाउन चाहिए थी, मीनिंगलेस आपका एडजेक्टिव है। आगे बढ़ते हैं, let's see the next question. पढ़िए इसको ध्यान से and then we will find out the correct answer to this question. So in this sentence it is saying I want to give you an information about the missing necklace. पिछले वीडियो के बिगिनिंग में मैंने आपको एक बात बताई थी कि इंफॉर्मेशन जो होता है वो अनकाउंटेबल नाउन होता है। अब चूंकि ये अनकाउंटेबल नाउन होता है तो इसका ना आप सिंगुलर लग बनाते हो ना आप इसका प्लूरल बनाते हो, ना ही एन इंफॉर्मेशन लिखना सही है ना ही इंफॉर्मेशंस लिखना सही है, ये भी गलत है। बट अगर आपको बनाना ही है सिंगुलर तो आप कैसे बना सकते हो, अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, ठीक है, या पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन। ठीक है, बात समझ आई। तो एन इंफॉर्मेशन नहीं होगा, आंसर हो जाएगा यहां पर information about necklace. Next, the mother exclaimed when she saw her son stumble on the race track. Look, he fells. बताइए क्या होगा? Mother exclaimed when he when she saw her son stumble on the race track. What is the correct answer to this question? बताइए। देखिए इस सवाल में सिंपली लिखा हुआ है the mother exclaimed when she saw her son stumble on the race track. ध्यान से समझिए, आपने लिखा है लुक ही फेल्स। पहली बात तो वर्ड है हमारा फॉल, ठीक है, जिसकी सेकंड फॉर्म होती है फेल। ठीक, आपने लिखा फेल्स, तो ये तो कहीं से भी सेंस नहीं बनता है, या मतलब सेकंड फॉर्म है तो उसमें एस क्यों लगा दिया, तो लुक ही फेल होना चाहिए, सिंपल सी बात है। तो एरर जो है वो आपकी पार्ट डी में हो जाती है, आंसर हो जाता है हमारा ए। तो ये बहुत ही ऑब्वियस एरर थी, क्यों? फॉल का सेकंड फॉर्म फेल है। अगर आप इसे आ, प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखना भी चाहते हो तो आप फॉल्स लिखोगे, लुक ही फॉल्स, ना कि फेल्स, वो लिखना गलत है। ठीक, एक बात जो डाउट दिमाग में आ रहा है कि वो आ रहा होगा कि स्टम्बल क्यों लिखा हुआ है, तो आप समझिए ध्यान से, see, hear, watch, feel, make, know, let और बिड, इन सब के साथ में आप किसका प्रयोग करते हो? बेयर इन्फिनेटिव का प्रयोग करते हो। किसका प्रयोग करते हो? बेयर इन्फिनेटिव का प्रयोग करते हो। ठीक, तो यहां पर ये बेयर इन्फिनेटिव है, stumble on the race track, look he fell will be the correct answer. ठीक है, मतलब इन्फिनेटिव विदाउट टू, bare infinitive मतलब इन्फिनेटिव विदाउट टू। ठीक है, चलो, he will come and receive you at the station when you will arrive. ठीक, पिछले वीडियो में हमने सिमिलर कॉन्सेप्ट पढ़ा था, क्या कि double future is always avoided. क्या पढ़ा आपने? Double future is always avoided. आपने देखा यहां पर आपने विल कम लिखा है, यहां भी आपने विल अराइव लिखा है। डबल फ्यूचर कभी भी प्रयोग नहीं होंगे। कौन सा फ्यूचर मैंने मना किया था पिछले वीडियो में? जिसमें आपके कंजंक्शन लगा है, जिस सेंटेंस में आपके कंजंक्शन का प्रयोग हो रहा है उसके साथ में आप फ्यूचर का प्रयोग नहीं करोगे। तो विल अराइव लिखना गलत है, आंसर आ जाएगा डी पार्ट। ठीक है, क्योंकि व्हेन यहां पर आ रहा है, व्हेन के साथ वाले में विल इनकरेक्ट है। ठीक है, so it will be he will come and receive you at the station when you arrive. ठीक, अगला, Manisha saw an old elephant in the wildlife reserve while she was on safari tour. बताइए, मनीषा सॉ एन, आपका ये क्या है आपका vowel sound, an old elephant correct है। In the wildlife reserve ये भी करेक्ट है। While she was on safari tour, safari tour क्या है? टूर क्या है आपका? सिंगुलर काउंटेबल नाउन, ये एडजेक्टिव है। तो on safari tour, particular tour की बात हो रही है तो ऑन द सफारी टूर कर सकते हो आप यहाँ पे, या on a safari tour. Basically on the safari tour यहाँ पे ज्यादा सही है। तो Manisha saw an old elephant in the wildlife reserve while she was on the safari tour. ठीक, कोई दिक्कत इसमें? चलिए, she is very good in playing the guitar and singing songs. Similar question, exact same question था अभी हमने जो थोड़ी देर पहले किया था, जिसमें गुड एट लिखा था मैं हमने अभी थोड़ी देर पहले किया हमने, जस्ट इसी वीडियो में किया है, शुरू ही वहीं से हुई हमारी बात। ये था, ये फिफ्टियथ है और ये था आपका, ये देखो, he is good at playing the guitar than his brother. अब इसी क्वेश्चन को इन्होंने थोड़ा सा चेंज करा और नया क्वेश्चन बनाया।
He is good, very good in playing the guitar. तो ऑब्वियसली यहाँ इन नहीं होगा, क्या होगा, क्या हो जाएगा, एट। तो he is very good at playing the guitar and singing songs. ठीक, कोई कंफ्यूजन इसमें? चलो आगे बढ़ते हैं। यहां तक हमने कर लिया है, अगले पार्ट को कवर करते हैं। अगले सवाल में कह रहा है in Nepal the food is more cheaper than in Sri Lanka. क्या देखा आपने, मोर और चीपर। तो double comparative is always avoided, हमने ये बात भी आपको पढ़ाई है, double comparative is always avoided. ठीक, तो मोर नहीं आएगा, क्या आ जाएगा, cheaper. In Nepal the food is cheaper than in Sri Lanka, तो आंसर आ जाएगा बी। ठीक, तो in Nepal the food is cheaper than in Sri Lanka. ठीक, आगे बढ़ते हैं। As soon as I shall win the lottery, I hope to buy a Ferrari. As soon as I shall win the lottery, I hope to buy a Ferrari. What is the answer to this question? बताइए। As soon as I shall buy a uh, buy the lottery, I hope to buy a Ferrari. What is the answer to this question? बताइए। तो अगेन पिछले वीडियो में हमने एक कंसेप्ट पढ़ा था, क्या मैंने आपको पढ़ाया कि double future is always avoided. साथ ही साथ मैंने पढ़ाया जिस सेंटेंस में कंजंक्शन होता है उसमें आप फ्यूचर का प्रयोग नहीं करते हो। जिस सेंटेंस में कंजंक्शन होता है उसमें आप फ्यूचर का प्रयोग नहीं करते हो। ठीक, आप इस बात को समझें। इसके अलावा आपने यहाँ पर एज सुन एज लिखा हुआ है, मैंने आपको उसमें आपको एग्जाम्पल में भी बताया था, अगर एज सुन एज आ रहा है तो आप उसके साथ में फ्यूचर का प्रयोग नहीं करोगे, तो सिंपली यहाँ हो जाएगा as soon as I win the lottery I hope to buy a Ferrari. तो शैल विन जो है आपका एरर हो जाता है पार्ट बी। ठीक है, Ishita will playing tennis for her favourite team. Ishita will playing tennis for her favourite team. तो आपने यहां पर क्या देखा, विल के साथ में आपने प्लेइंग लिखा हुआ है, आपको मैंने अभी पढ़ाया विल के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, और अगर आपको आईएनजी लगानी है तो विल भी आएगा और उसके साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ जाती है। तो यहां पर क्या आ जाएगा, बी। तो Ishita will be playing tennis for her favourite team. ठीक, Next, I saw movie that was directed by Steven Spielberg. I saw a movie that was directed by Steven Spielberg. He was an lawyer who works for a prestigious law firm. तो लॉयर क्या है आपका? कॉन्सोनेंट, एन लिखना गलत है। She is the only person who can solve this difficult math problem. ध्यान दीजिए, कभी भी मैथ्स प्रॉब्लम नहीं होता, मैथ्स प्रॉब्लम होता है, हमेशा मैथ्स होता है, मैथ्स नहीं लिखा जाता, ठीक है। The Great Wall of China is a popular tourist attraction. The Great Wall of China is a popular tourist attraction, ये भी सही है, ये भी सही है। I saw movie that was directed, ये भी सही है। ये सारे सेंटेंसेस सही लिखे हुए हैं। मैथ प्रॉब्लम भी ठीक ही है, ठीक है। आंसर हो जाएगा पार्ट बी में। He was a lawyer who works for a prestigious law firm, ठीक है। तो एन नहीं आएगा, it will be a lawyer, ठीक है। He is a lawyer who works for a prestigious law firm. My younger daughter Kanu prefer dark chocolate to yogurt. आपने क्या लिखा? My younger daughter Kanu prefer dark chocolate to yogurt. आपने यहाँ क्या यूज किया है? प्रेफर, ठीक। तो सब्जेक्ट uh, हमारा क्या है? यंगर डॉटर कनु। कनु क्या है? सिंगुलर। सिंगुलर के साथ में वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर वर्ब आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। तो प्रेफर की जगह क्या आ जाएगा? प्रेफर्स, सिंपल, ठीक है। So it will be my younger daughter Kanu prefers dark chocolate to yogurt, ठीक है। क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो प्रेफर्स आएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन अब तक नहीं हुआ होगा। सेम कंसेप्ट बार बार रिपीट हो रहे हैं। They have less books than I have. They have less books than I have. ध्यान से समझिए, लिटिल का कंपैरेटिव होता है लेस या फिर लेसर, फ्यू का कंपैरेटिव होता है फ्यूअर, ठीक है, ठीक है, लेस भी लिखते हैं, लेसर भी लिख देते हैं कई बार, ठीक है, दोनों ही ठीक होते हैं। अब यहां पर क्या है आपका, they have books, books than I have. तो फ्यू uh, जो होता है ये होता है आपका काउंटेबल के लिए, ठीक है, और लिटिल जो होता है वो होता है अनकाउंटेबल के लिए। I scored a few marks, there was a little water in the glass, ठीक है। तो काउंटेबल बुक्स क्या है आपकी? काउंटेबल है, आप गिन गिन सकते हो। देखो काउंटेबल और अनकाउंटेबल को कभी भी आप गिनने और नहीं गिनने से मत कंफ्यूज किया करो। जिसका प्लूरल बन सकता है वो काउंटेबल, इसका प्लूरल नहीं बन सकता वो अनकाउंटेबल। प्लूरल बन रहा है, काउंटेबल है, तो लेस नहीं होगा, क्या होगा? फ्यूअर। तो आंसर आ जाएगा। तो they have fewer books than I have. ठीक, four divided by two is coming out to be two. Four divided by two is coming out to be two. अच्छा ये बताओ, अगर मैं चार को दो से डिवाइड करूं तो दो आ रहा है, क्या ये मेरा ही दो आ रहा है या आप लोग करोगे तो भी दो आएगा?
कोई भी करेगा तो दो ही आएगा ना, ठीक, यही बात है। Four divided by two is coming out to be two आप लिख रहे हो, इज कमिंग आउट नहीं होगा, it will be comes out to be two, ठीक है, it will be comes out to be two. तो four divided by two comes out to be two, तो it will be part B में एरर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप किसी मैथमेटिकल सॉल्यूशन की भी बात करते हो, मैथमेटिकल फैक्ट की भी बात करते हो, तो भी आप प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही प्रयोग करते हो, और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट ही रहेगा क्योंकि ये कभी बदलेगा नहीं, चाहे मैं करूं, आप करें या कोई भी करे, वो आएगा प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही। तो four divided by two comes out to be two ही लिखना करेक्ट है। She was writing a letter to her grandmother when the power gone out. Verb हमारी क्या होती है? Go, went, gone. ठीक, गॉन का प्रयोग अगर आप कर रहे हो तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हो या तो पैसिव में या फिर परफेक्ट टेंस में। क्या यहाँ पर परफेक्ट टेंस है? नहीं है। आप क्या कर रहे थे? एक लेटर लिख रहे थे जब पावर गई, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो गॉन की जगह क्या आ जाएगा? वेंट। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? ठीक है, so she was writing a letter to her grandmother when the power went out. This scripture has been translated in 70 languages. This scripture has been translated in 70 languages. तो this scripture singular है, has singular है, been translated कोई दिक्कत नहीं, किसी अन्य के द्वारा ट्रांसलेट किया गया है, यानी यह वाक्य पैसिव में है तो पैसिव स्ट्रक्चर है। ट्रांसलेटेड इन 70 लैंग्वेजेस की जगह क्या आएगा? इनटू 70 लैंग्वेजेस। ठीक है, तो this scripture has been translated into 70 languages लिखना करेक्ट है, ना कि इन 70 लैंग्वेजेस। तो this scripture has been translated into 70 languages, ना कि in 70 languages. This scripture has been translated into 70 languages. ठीक, आगे बढ़ते हैं। The tiger was tranquilized in the morning and kept in a cage to avoid disturbances by human beings. बताइए, टाइगर वाज ट्रैंक्विलाइज्ड, वर्ब वाले सॉरी वोकैब वाले चैप्टर में मैं बार बार ट्रैंक्विलाइज आपको पढ़ाता हूँ। ट्रैंक्विलाइज लिखना मतलब मैंने आपको इस एग्जाम्पल भी यही दिया था जब वोकैब पढ़ाई थी, किसी जानवर को जब आप उसे टेम करते हो, सबड्यू करते हो, तो आप यही करते हो, उसको इंजेक्शन से आप ट्रैंकुलाइज कर देते हो उसको, थोड़ा देर के लिए बेहोश कर देते हो। तो टाइगर लिखना सही है, सिंगुलर है, वॉज लिखना करेक्ट है, ट्रैंकुलाइज करा गया। इन द मॉर्निंग मैंने आपको ये भी बताया कि parts of day, parts of day के साथ में आप आर्टिकल्स का प्रयोग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो in the morning and kept in a cage, it was kept in a cage, cage singular countable noun है तो आर्टिकल ए का प्रयोग भी सही है। To avoid disturbances by human beings. आगे के एग्जांपल्स देखें क्या लिखा हुआ है। The tiger was tranquilized in the morning and kept in a cage to avoid disturbances by human beings. तो सेम ही लिखा है क्या सब जगह? The tiger was tranquilized in the morning and kept in a cage to avoid disturbances by human beings. Question थोड़ा कम समझ आ रहा है मुझे, बाकी मैं आंसर आपको बता दे रहा हूँ, बट तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। चलिए, डिस्टर्बेंसेस नहीं होता है, डिस्टर्बेंस होता है। Do not cause disturbance, disturbance लिखना सही है ना कि डिस्टर्बेंसेस। डिस्टर्बेंस डिस्टर्बेंसेस क्या होते हैं कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस आप हमेशा सिंगुलर की तरह ही यूज करते हो, ठीक है। डिस्टर्बेंस का आप प्लूरल नहीं बनाओगे, ठीक, डिस्टर्बेंस का आप प्लूरल नहीं बनाते हो, इट्स एन अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है। ये जनरली अनकाउंटेबल नाउन है, इन सम स्पेसिफिक सिचुएशंस ये आपका काउंटेबल की तरह भी काम करता है, बट जनरली ये आपका अनकाउंटेबल रहता है, तो आपको ये ध्यान देना है। आंसर हो जाएगा हमारा, मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही है कि इसमें से आंसर आपको कौन सा मार्क करना था, क्योंकि सारे ही एक ही जैसे लिखे हुए हैं, तो आंसर आपका क्या मार्क होगा वो मुझे थोड़ा कम समझ में आया। एरर तो आपका यहाँ पर हो जाएगा, डिस्टर्बेंस की जगह, डिस्टर्बेंसेस की जगह डिस्टर्बेंस होगा, डिस्टर्बेंस आपका अनकाउंटेबल नाउन है, इसका आप प्लूरल नहीं बनाते हो। So the tiger was tranquilized in the morning and kept in a cage to avoid disturbance by human. ठीक है, क्लियर है? कोई अगर डिफरेंस हो जो शायद मुझे नहीं दिख रहा हो वो आप देख लीजिएगा, आंसर मैंने आपको बता दिया। The viable of life depends on a pair of conflicting realities. ठीक है, again it is a viable solution to this problem. हमेशा वर्ड्स की पार्ट्स ऑफ स्पीच को सेंटेंसेस से याद रखिए, क्योंकि जनरली ऐसे आप भूल जाएंगे, सेंटेंसेस से याद रखोगे तो याद रहेगा। ठीक है, वायबल सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या है? नाउन, इसका मतलब वायबल क्या है? एडजेक्टिव। सिमिलर कंसेप्ट का क्वेश्चन एक और हमें दिखा था, मीनिंगलेस वाला, तो ये क्या है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव आपको चाहिए नहीं है, यहाँ क्या चाहिए? नाउन। तो सही क्या होगा? वायबिलिटी।
ठीक है, so it will be viability. So the viability of life depends on a pair of conflicting realities. The viability of life depends on a pair of conflicting realities, ना कि viable of life. I shall be pay, playing for 4 hours. I shall be playing for 4 hours. क्या होगा? देखिए, आपने यहाँ 4 आवर्स का प्रयोग किया। 4 आवर्स क्या है? 4 आवर्स क्या है? पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम के साथ में फॉर आएगा, ठीक। सिंस कब आता है? जब आप पॉइंट ऑफ टाइम लगाते हो, तब आप सिंस लगाते हो, फॉर लगाते हो पीरियड ऑफ टाइम में, ठीक। ठीक, बात समझ में आ गई। फॉर लगाते हो पीरियड ऑफ टाइम में, सिंस लगाते हो पॉइंट ऑफ टाइम में, ठीक है। जब भी आप इनका प्रयोग करते हो तो टेंस कौन सा होना चाहिए आपका? हमेशा परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। तो यहां पर शैल बी की जगह क्या हो जाएगा? I shall have, I shall have been playing हो जाएगा, कि शैल बी। एरर हो जाएगा पार्ट वन में। I shall have been playing for 4 hours, ठीक है। यहीं पर यदि 4 पीएम लिखा होता तो सिंस आता, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए टेंस पढ़ें और सिंस और फॉर मैंने प्रीपोजिशंस में पढ़ाया है। आगे कह रहा है I had a bad habit of waking up lately. Adverb chapter में मैंने लेट को अच्छे से कवर किया हुआ है। लेट देखिए ऐसे भी आप लिख सकते हैं, she was crying for her late father, ठीक है। लेट को एज एन एडजेक्टिव भी यूज किया जाता है। जब एज एन एडजेक्टिव यूज करते हो तो इसका मतलब हो जाता है स्वर्गीय, ठीक है। एक तो ये हो गया। You are late for class, ठीक है, फॉर द क्लास, ठीक। What are the books you have read of late? What are the books you have read of late?
ठीक है, तो यहां पर लेट का मतलब हो जाता है देरी से। ठीक, यहां पर जब आप ऑफ लेट लिखते हो तो उसका मतलब होता है रिसेंटली। ठीक है, ठीक है, सिमिलरली लेटली का मतलब हो जाता है रिसेंटली। ठीक, तो यहां लेटली की जगह आ जाएगा, क्योंकि आप देरी से उठ रहे हो तो आप यहां पे लेट आओगे, लेटली। ठीक है, which is a movie you have watched lately, of late या रिसेंटली, इनका मतलब होता है हाल ही में। यहां पर आप देरी की बात कर रहे हो तो आप लेटली ही यूज करोगे। ठीक, Mister Sharma would have left the station by this time tomorrow. आप फ्यूचर की बात कर रहे हो, ये वाक्य कोई नरेशन का तो है नहीं। नरेशन में होता है जब आपकी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच आपको पास्ट में लिखनी पड़ती है, टोल्ड है तो वहां विल का वुड करना पड़ता है, करेक्ट। ये तो ऐसा है नहीं, सिंपली आपको नॉर्मल सेंटेंस है, by the this time tomorrow कल की बात है, फ्यूचर में लिखना है तो will would have क्यों आएगा, क्या जाएगा, will have. ठीक है, so Mister Sharma will have left the station by this time tomorrow. ठीक है, यहाँ पर वुड हैव की जगह क्या आएगा, will have. ठीक, next, Taylor, Richard and Francis plays for the state basketball team. तो बहुत ही बेसिक सा सवाल है ये, मतलब वेरी बेसिक, में कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी को। वन टू थ्री, सब्जेक्ट कैसा हो गया, प्लूरल। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में क्या यूज करोगे, प्ले। तो Taylor, Richard and Francis play for the state basketball team, ना कि play. What most of us want most is to move forward. तो मोस्ट ऑफ अस में ओ डबल एफ ऑफ नहीं आता है, क्या आता है, O F off. तो what most of us want most is the is to move forward. ठीक है, what most of us want is to move forward, हम आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मोस्ट ऑफ अस में ओ एफ ऑफ आएगा, ओ डबल एफ ऑफ नहीं आएगा। ठीक, as they driven through the dark twisting lane down which they had walked earlier, Lucius heard the whistling of the night air in the in his ears. ठीक, आपने क्या लिखा, as they driven. Drive हमारी वर्ब है, सेकेंड फॉर्म हमारी ड्रोव है और थर्ड फॉर्म हमारी ड्रिवन है। ठीक है, drive, drove and driven, correct. Driven क्या है आपका, आपने ड्रिवन लिखा हुआ है, थर्ड फॉर्म है ये। थर्ड फॉर्म का प्रयोग नहीं होना है यहाँ, क्योंकि थर्ड फॉर्म का प्रयोग होता तो आप कहीं ना कहीं हैज, हैव, हैड या पैसिव नेचर ऑफ सेंटेंस ये तो कुछ होता, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो ड्रिवन की जगह क्या आ जाएगा, ड्रोव।
तो it will be as they drove, as they drove will be the correct answer. As they drove through the dark twisting lane down uh, which they had walked earlier, Lucius heard the whistling of the night in air in his ears. ठीक है, कोई दिक्कत? The platinum is a precious metal. The platinum is a precious metal. What is the answer to this question? बताइए, समझिए। Before the names of metal, we do not use article the. ठीक है, नेम्स ऑफ मेटल के पहले आर्टिकल द का प्रयोग नहीं होता है। प्लैटिनम क्या है? एक मेटल का नाम है, तो आर्टिकल द का यूज गलत है। Platinum is a precious metal सही है। अब आप कहोगे यहाँ पे कैसे लगा दिया? भैया मेटल है, metal is a singular countable noun, इसका प्लूरल बन सकता है, आर्टिकल है सही है। लेकिन नेम्स ऑफ मेटल जैसे आयरन, स्टील, ठीक है, गोल्ड, प्लैटिनम, इनके आगे आप आर्टिकल द का प्रयोग नहीं करोगे। बेसिकली मटेरियल नाउन के पहले ही आप आर्टिकल का प्रयोग नहीं करोगे, ठीक है। जैसे अगर आप वाटर लिखना चाह रहे हो तो वाटर के पहले भी नहीं आएगा, ब्लड, मिल्क, इनके पहले भी आप आर्टिकल का प्रयोग नहीं करोगे, ठीक है, कॉटन, ठीक। हाँ, एक बात और समझिए कि अगर मान लीजिए इसी वाक्य को मैं ऐसे लिख दूं, डैश और dash platinum of your ring looks like silver, platinum of your ring looks like silver. अब मैंने स्पेसिफिक प्लेटिनम की बात करी जो कि तुम्हारी रिंग में है, तो मैं लिख सकता हूं आर्टिकल द। द प्लेटिनम, कौन सी प्लेटिनम? जो तुम्हारी रिंग में है। अब स्पेसिफिक बात हो गई, तो the platinum of your ring looks like silver. यहां नहीं यूज कर रहा, यहां कर सकते हैं कि ऑफ योर रिंग हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A music is a great way to express your emotions. Again, music. What are you listening? I'm listening to the music. तो म्यूजिक के साथ में आर्टिकल ए का प्रयोग गलत है। Simply music is a great way to express your emotions, ठीक है, ना कि आर्टिकल ए का प्रयोग नहीं होगा यहाँ पे। द म्यूजिक कह सकते हो या म्यूजिक कह सकते हो, ठीक है। Music is a great way to express your emotion. आगे कह रहा है they decided to travel in train instead of driving to New Delhi.
बताइए। They decided to travel in train instead of driving to New Delhi. क्या होगा? दे सब्जेक्ट हमारा हो गया, डिसाइडेड पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है, to travel in train, in train नहीं, by train. They decided to travel by train instead of driving to New Delhi, ना कि in train. They decided to travel by train instead of driving to New Delhi. ठीक है, ध्यान रखेंगे, बाय ट्रेन होगा ना कि इन ट्रेन होगा। ठीक, they decided to travel by train instead of driving to New Delhi. ठीक, Radha will have learned cooking by the time she will have married. Hmm, again आप देख पा रहे हो क्या सिमिलर कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा। यहाँ पे आपने लिखा है विल हैव, यहाँ लिखा है विल हैव। हमने क्या पढ़ा था? Double future is always avoided. ठीक है, एक ही वाक्य में दो बार फ्यूचर टेंस का प्रयोग नहीं करते हैं। इसमें से फ्यूचर हटाते हैं हम, इसमें कंजंक्शन लगा होता है। तो Radha will have learned cooking by the time she gets married. ठीक है, so Radha will have learned cooking by the time she gets married. ठीक, क्योंकि बाय द टाइम लगा उसके बाद वाले सेंटेंस में ही आप गेट्स लगा। ठीक है, राधा कुकिंग सीख चुकी होगी, जो काम पहले हुआ है वो फ्यूचर परफेक्ट में। तो विल हैव लर्नड कुकिंग कब तक? जब तक उसकी शादी हुई होगी, तो by the time she learn she gets married. ठीक है, I have seen a movie on schooling yesterday. आपने क्या लिखा है? यस्टरडे। यस्टरडे से क्या आता है? पास्ट इंडेफिनिट। ठीक, पास्ट इंडेफिनिट आता है तो सीन की जगह क्या हो जाएगा? Saw. I saw movie on schooling yesterday. मैंने आपको पढ़ाया है, यदि आप वाक्य में yesterday, ago, last month, last year, last day, इन सब का प्रयोग करते हो तो आप वाक्य में पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करोगे। इसीलिए यहाँ पर यस्टरडे जो है आया है तो सॉ का प्रयोग होता है। This is the eldest standing structure of Chola architect in India. ध्यान दीजिए, एल्डर, ओल्डर। देखिए एल्डर का प्रयोग होता है एज बताने के लिए ऑफ रिलेटिव्स, ब्लड रिलेटिव्स। ठीक है, ओल्डर का एज यूज होता है एज बताने के लिए, नॉट नेसेसरीली रिलेटिव्स। ठीक है, किसी भी चीज की एज बताने के लिए आप ओल्ड का प्रयोग करते हो। एल्डर का प्रयोग करते हो जब आप किसी भाई से अपनी उम्र बतानी है, दीदी से बतानी है, तो आप एल्डर का प्रयोग। ठीक है, तो आपने लिखा है बिल्डिंग की आप उम्र बता रहे हो। जब आप बिल्डिंग की उम्र बताओगे तो आप एल्डेस्ट की जगह क्या लिखोगे?
ओल्डेस्ट, ठीक है। तो ओल्ड नहीं होगा, ओल्डर नहीं होगा, एल्डर नहीं होगा, आंसर हो जाएगा third. This is the oldest standing structure of Chola architecture in India, ठीक है, ना कि old. This is the oldest in standing structure of Chola architect in India. The blue is a beautiful colour, blue is a beautiful, the blue is a beautiful colour. Again names of colour के पहले भी आप आर्टिकल का प्रयोग नहीं करो, तो द ब्लू नहीं लिखा जाएगा, it will be blue is a beautiful colour. क्योंकि जब आप द ब्लू लिखते हो तो अगेन ये एक रेस या किसी इस तरीके की बात बताने लगता है, तो इस वजह से आप नहीं बताते हो। Blue is a beautiful colour simply, ठीक है। लेकिन जैसे फ्लैग का नाम है तो द ट्राई कलर, तब आप बता सकते हो ट्राई कलर, ठीक है, तिरंगा। You shall repented tomorrow for your misdeeds, तो इसमें कुछ है नहीं, सिंपल सी बात है। विल और शैल के साथ क्या आता है? विल और शैल के साथ आप यूज करते हो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। विल और शैल के साथ आप जब यूज करते हो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ पर रिपेंटेड की जगह क्या आ जाएगा? You shall repent tomorrow for your misdeeds, ना कि शैल रिपेंटेड टुमारो। रिपेंटेड नहीं होगा, रिपेंट हो जाएगा। So you shall repent tomorrow for your misdeeds. You shall repent tomorrow for your misdeeds will be correct answer. Shall repent tomorrow for your, ना कि शैल रिपेंटेड। ध्यान रखना है, इसमें कोई ऐसा रॉकेट साइंस था नहीं। Tuntun and her friends dance beautiful. Tuntun and her friends subject हमारा कैसा हो गया? प्लूरल, ठीक। अगर ये प्लूरल हो गया तो वर्ब कैसी हो जाएगी? प्लूरल, कोई दिक्कत नहीं है। ब्यूटीफुल आप किसे क्वालिफाई करना चाह रहे हो? वर्ब को क्वालिफाई करना चाह रहे हो। वर्ब को जब आप क्वालिफाई करना चाह रहे हो तो ब्यूटीफुल की जगह क्या आएगा? ब्यूटीफुली। क्यों? क्योंकि ब्यूटीफुल क्या है? आपका एडजेक्टिव है, और ब्यूटीफुली क्या है? एडवर्ब है, ठीक है। तो Tuntun and her friends dance beautifully सही है, ब्यूटीफुल लिखना। The flight, the fight of the cobra and the mongoose is a classic drama often seen in India, and the outcome was largely the same. तो <coughs> The fight of the cobra and the mongoose, the fight of the cobra and the mongoose is often uh, is a classic drama often seen in India and the outcome was largely the same. तो आपको मैंने पढ़ाया है कि आप सेम जो है it's not a noun, an adjective. So basically आप यहाँ पर द का प्रयोग नहीं करोगे, तो it will be and the outcome was largely same. The same लिखना गलत है, लेकिन अगर इसके बाद में कोई नाउन आ जाए, this is the same book, तब लिखना ठीक है, तब कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जनरली सिर्फ बिना नाउन के सेम के, के आगे आर्टिकल द का यूज इनकरेक्ट है। तो the fight of cobra and the mongoose is a classic drama often seen in India and the outcome was largely same, ना कि द सेम. ठीक। The Snap 10A was launched on 3rd April 1965 on an Atlas Agena, Agena D rocket from Vandenberg Air Force Base. क्या होगा? <clears throat> The Snap 10A was launched on 3rd April 1965 on a Atlas Agena D rocket. तो आपने यहाँ आर्टिकल ए का यूज किया है। ये क्या है आपका? वाउल साउंड है, तो वाउल साउंड से पहले आर्टिकल ए नहीं आएगा, क्या आएगा? एन। तो the Snap 10A was launched on 3rd April 1965 on an, an Atlas Agena D rocket from Vandenberg Air Force Base. ठीक, अगला, this is it is said that fortune favour the brave. तो जो कॉमन ईडियम है वो क्या है? फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, क्योंकि फॉर्चून सिंगुलर काउंटेबल है तो उसके साथ में आप वर्ब के साथ एस या ई एस का प्रयोग करेंगे। प्रेजेंट इंडेफिनिट में वर्ब के साथ एस या ई एस का प्रयोग होता है। So it will be it is said that fortune favours the brave, ना कि favour the brave. The car is lesser expensive than the one I had come to buy. The car, the car is, this car is lesser expensive than the one I had come to buy. क्या होगा? तो इसमें करेक्शन भी बता रहा है साथ ही साथ। तो सिंपल सी बात है, आपने यहाँ लिखा है इज लेसर एक्सपेंसिव, आपने इसको आपने एक्सप्रेस किया है प्रेजेंट में, ठीक है, सिंपल प्रेजेंट में। यहां पर आपने हैड का प्रयोग किया तो ये वाक्य हो जाता है पास्ट परफेक्ट में, ठीक, ठीक है, पास्ट परफेक्ट में। तो अगर पास्ट परफेक्ट में हो जाता है तो दिस का, this car is lesser expensive than the one I had come to buy. Past perfect में जब किसी वाक्य को एक्सप्रेस करते हैं तो जो घटना पहले होती है उसके लिए पास्ट परफेक्ट और जो घटना बाद में होती है उसके लिए पास्ट इंडेफिनिट का यूज हम करते हैं। जब आप पास्ट परफेक्ट कर रहे हो तो यहाँ प्रेजेंट है, तो इसका मतलब यहाँ क्या होना चाहिए? आई केम टू बाय, ठीक है, ठीक है, this car is lesser expensive than the one I came to buy, ठीक, यहाँ पर हो जाएगा केम टू बाय, हैड का यूज नहीं होगा, ठीक है।
तो लेसर एक्सपेंसिव लिखा हुआ है, सॉरी वो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, केम नहीं हुआ। अच्छा एक चीज़ और है यहाँ पर, सॉरी, हाँ इन्होंने देखो हैड को ना हाईलाइट भी नहीं किया हुआ है, तो I had come to buy ठीक लिखा हुआ है, केम नहीं हो जाएगा वहाँ पे, कैम कैम कम की जगह केम कर देंगे तो, तो गलत हो जाएगा, क्योंकि कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है, तो ये तो सही है। लेस अभी मैंने आपको पढ़ाया था and I missed it, little का जो कंपैरेटिव डिग्री है वो है लेस, इसलिए लेस आएगा ना कि लेसर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लेसर लिखना गलत है, लेस लिखना सही है। अभी हमने पढ़ा था लेस, लिटिल और लेस, अभी हमने पढ़ा था लिटिल और लेस के बारे में, तो ध्यान रखना है लेसर नहीं होता है, लिटिल का जो कंपैरेटिव डिग्री है वो लेस ही है, ठीक है, तो हमें ध्यान रखना, ठीक है, लेसर नहीं होता है, ये ध्यान रखेंगे। वहां पे शायद मैंने लेसर लिख दिया है तो वो आप ध्यान रखोगे, लेसर नहीं। The little child wrote his name quick on the wall. आपने यहां पर लिखा हुआ है क्विक, क्विक को आप क्वालिफाई किससे करा रहोगे? वर्ब को क्वालिफाई करना चाह रहे हो इससे, क्विकली से, ठीक है। तो वर्ब अगर क्वालिफाई करेगा तो क्विक की जगह क्या आ जाएगा? क्विकली, ठीक है। So it will be the little child wrote his name quickly on the wall, ना कि quick on the wall. Quickly लिखना करेक्ट है, क्विक क्विक लिखना गलत है। <clears throat> Sohan is the older brother of my best friend. Older brother of my best friend, Sohan is the older brother of my best friend. तो आपको ब्रदर की बात कर रहे हो आप, आप यहाँ ब्रदर की बात कर रहे हो। अभी हमने पढ़ा कि ओल्डर का प्रयोग, ओल्ड का प्रयोग आप करते हो एज बताने के लिए ऑफ इन जनरल, और एल्डर का प्रयोग आप करते हो रिलेटिव्स में अगर आपको किसी की एज बतानी है तो, ठीक है। तो आपने यहाँ क्या लिखा, ओल्डर, तो ओल्डर की जगह क्या आएगा? एल्डर, ठीक है। तो Sohan is the is the elder brother of my best friend, ना कि ओल्डर ब्रदर, क्योंकि ब्रदर की बात हो रही है तो वो इसी में आ जाएगा। When I bought the book, I thought it will be interesting. When I bought the book, I thought it will be interesting. जब मैंने किताब खरीदी तो मैंने मुझे मैंने सोचा कि ये काफी इंटरेस्टिंग होगी। तो I bought the when I bought the book, I thought it will be interesting. क्या हो जाएगा? हम्म, तो आपने यहाँ लिखा हुआ है थॉट और यहाँ पे भी पास्ट में लिखा हुआ है, तो अगर आप पास्ट में लिख रहे हो तो आगे का बात भी आप पास्ट में ही लिखोगे, ठीक है। तो विल की जगह क्या आ जाएगा? वुड।
विल की जगह पे क्या आ जाएगा? तो आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर when I bought the book I thought it would be interesting, क्योंकि आगे पास्ट में है तो उसके आगे का वाक्य भी पास्ट में ही आ जाएगा। तो when I bought the book I thought it would be interesting. My teacher told me that all that glitters was not gold. आपने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये रिपोर्टिंग वर्ब आपकी पास्ट में है। हमने अभी पढ़ा था क्या, यदि रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट में हो जाती है। ठीक है, उस हिसाब से तो वॉज यहाँ करेक्ट है। लेकिन यदि कोई यूनिवर्सल ट्रूथ होता है, कोई सेइंग वगैरह होती है, तो वहां पर ये रूल वायलेट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे all that glitters was not gold की जगह क्या आ जाएगा, is not gold. My teacher told me that all that glitters is not gold. We think of the past history of the world as fixed, but of the future as undecided and open to a wealth of possibilities. बताइए क्या होगा? हम सोचते हैं कि हमारा पास्ट जो है वो फिक्स है, बट फ्यूचर अनडिसाइडेड है और उसमें बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं। तो वेल्थ ऑफ कुछ नहीं होता है, सही होता है वर्ड वेल ऑफ, ध्यान रखिए। वेल्थ ऑफ जैसा कुछ भी नहीं होता है, वेल ऑफ होता है, well to do well off होता है, वेल्थ ऑफ कुछ नहीं है। ठीक है, तो एरर जो है पार्ट बी में है, वेल्थ ऑफ नहीं लिखा जाता है, वेल ऑफ लिखा जाता है। ठीक है, He is chef who specializes in Italian cuisine. He is the winner of Nobel Peace Prize. The earth revolves around the sun. I love the taste of fresh strawberries in the summer. कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ पर है? आपने शेफ लिखा, शेफ क्या है? Singular countable noun. Singular countable noun है, साथ ही साथ आप हु के साथ में इसको एक्सप्लेन भी आगे कर रहे हो। जब आप you are giving extra information about something, तो आप शेफ की जगह क्या लिखोगे? He is the chef. He is the chef who specializes in Italian cuisine. He is the chef who specializes in Italian cuisine. Henry is known as an excellent writer and good communicator in English. Henry किस तरीके से जाना जाता है? एक तो एज एन एक्सीलेंट राइटर जाना जाता है, और किस तरीके से जाना जाता है? गुड कम्युनिकेटर जाना जाता है। तो गुड कम्युनिकेटर भी क्या है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। तो यहाँ पर आपने आर्टिकल एन लगाया एक्सीलेंट राइटर के हिसाब से, तो गुड कम्युनिकेटर के पहले भी क्या लगाओगे? आर्टिकल ए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा?
ठीक है, so Henry is known as an excellent writer and a good communicator in English. ठीक, बात समझ में आ गई? अ गुड कम्युनिकेटर होगा, एंड गुड कम्युनिकेटर नहीं होगा, सॉरी अ गुड कम्युनिकेटर होगा। अच्छा एक और समझिए बात, an excellent writer and a good communicator, हमने लिखा an excellent writer and a good communicator is और आर इनवाइटेड। जब हम दो अलग अलग लिख रहे हैं ना, इसका मतलब दो अलग अलग व्यक्ति हैं, तो यहां पर आर आएगा। ठीक, अब इसी को यदि हम ऐसे लिख लें, an excellent writer and good communicator is invited. ठीक, तो चूंकि एक ही व्यक्ति है जो कि गुड कम्युनिकेटर भी है, साथ ही साथ एक्सीलेंट राइटर भी है, तो यहां पर इज इनवाइटेड लिखना करेक्ट है। ठीक, one of my brothers write novels for leisure. तो आपको मैंने पढ़ाया है कि अगर आप कभी भी वन ऑफ का प्रयोग करते हैं तो उसके बाद आने वाला नाउन या फिर प्रोनाउन हमेशा प्लूरल रहता है। ठीक, वन का वन क्या है हमारा सब्जेक्ट है, उसके हिसाब से सब्जेक्ट जो वर्ब आती है वो कैसी आती है, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। ठीक है, तो इसलिए राइट की जगह क्या आ जाएगा, राइट्स। तो one of my brothers writes novels for leisure, right. Tushar is junior than all his colleagues. आपने लिखा Tushar is junior than all his colleagues, तो आपको ध्यान रखिए आई ओ आर अगर जिन भी वर्ड्स के साथ में आता है उसके साथ में टू आता है, चाहे इंफीरियर, सुपीरियर, एक्सटीरियर, इंटीरियर, इन सब के साथ में टू का प्रयोग होगा होगा साथ ही साथ प्रेफर, इनके साथ में आप देन का प्रयोग नहीं करते, टू का प्रयोग करते हैं। It is a state of chaos since the chairman resigned. क्या होगा इसमें एरर बताइए, सोचिए।
आप देख पा रहे हो आपने यहाँ पर लिखा हुआ है सिंस। अगर वाक्य में सिंस या फिर फॉर का प्रयोग हो तो आपका कान खड़े हो जाने चाहिए, आपको पता चलना चाहिए सेंटेंस में परफेक्ट टेंस का यूज होगा। तो इज का तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। क्या होगा? इट हैज, परफेक्ट टेंस आएगा, ठीक है। इज के लिए इज क्या है यहाँ? बी, बी की हैज के साथ बी की कौन सी फॉर्म आएगी? थर्ड फॉर्म, तो क्या हो जाएगा? बीन। तो it will be it has been a state of chaos since the chairman resigned, ठीक है। So it will be part A. It has been a state of chaos since the chairman resigned. It has been a state of chaos since the chairman resigned. ठीक है, तो A uh, has been will be the correct answer. ठीक, कोई दिक्कत? बात समझ में आ गई? क्लियर है? चलिए, तो we'll keep till here for this video. In the next video we'll cover the remaining questions of error detection of SSC MTS 2023 exam. और बाकी अभी इसमें हम लोग error correction के भी जो क्वेश्चंस हैं उनको भी कवर करेंगे। साथ ही साथ हम आ, कुछ आ, बहुत ही जल्द जो नेक्स्ट वीडियोस आएंगे उनमें हम लोग जीडी के क्वेश्चंस को भी कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ जितना पढ़ाया है आप सभी को समझ में आया होगा, आपको क्लियर हुआ होगा कॉन्सेप्ट। और अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.
Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. और इस वीडियो सीरीज में हम बात कर रहे हैं SSC MTS 2023 के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं उसी सीरीज को। हमने क्वेश्चंस कुछ कर लिए थे, यहाँ से हमें आगे डिस्कशन करना है, उसको आगे बढ़ाते हैं। लिखा है by the time I turn 30 I would had visited every continent in the world and have gained a wealth of knowledge and experience. तो अगर आप इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ो तो आप एक चीज नोटिस करोगे कि आप में इसमें जो एरर है वो ऑलरेडी उन्होंने लिखा हुआ है। जो एरर है वो उन्होंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, मतलब कुछ भी ऐसा है ही नहीं जो आप पहचान ना सको। सिंपल सी बात है, आपने यहां पर देख रहे पा रहे हो कि आपने यहाँ पे हैव यूज किया हुआ है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे इन्होंने हैव यूज किया हुआ है। भैया जब यहाँ हैव यूज कर रहे हो तो यहाँ हैड क्यों यूज कर रहे हो, तो यहाँ भी हैव आएगा। एक बात हो गई। दूसरी बात, आप हमेशा एक ध्यान रखिए कि कभी भी ना कोई भी मॉडल वर्ब होगी, किसी भी मॉडल वर्ब के साथ में, सॉरी, किसी भी मॉडल वर्ब के साथ में आप हमेशा हैव का यूज करते हो, ठीक है। किसी भी मॉडल वर्ब के साथ में आप हमेशा हैव का यूज करते हो, हैड का यूज नहीं करते हो, ठीक। तो आप यहां पर जब आप देखते हो कि वुड हैड लिखा हुआ है तो आप इसे हटा के हैव यूज कर दोगे, ठीक। मॉडल वर्ब का मतलब मेरा यहां पे क्या है, कैन, कुड, मे, माइट, ठीक है, विल, शैल, वुड, शुड। किसी के साथ भी जब आपको यूज करना है तो हमेशा हैव यूज करोगे, हैज या फिर हैड का यूज नहीं होता है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो आंसर हो जाता है हमारा first, I would have visited every continent in the world and have gained a wealth of knowledge and experiences, correct, ठीक। नेक्स्ट लिखा है this fridge comes including a 5 year warranty. This fridge comes including a 5 year warranty. आपको इसमें एरर बताना है। सिंपल सी बात है, दिस फ्रिज कम्स इंक्लूडिंग नहीं होता है, this fridge comes with a 5 year warranty आता है। हमेशा यूज करते हो, इंक्लूडिंग का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक। This fridge comes with a 5 year warranty का प्रयोग होता है, इंक्लूडिंग का प्रयोग नहीं होता, ठीक है।
The school shall reopened after summer vacations of one month. क्या आंसर होगा इसका? भैया आपको पढ़ाया है मैंने क्या कि विल या फिर शैल का प्रयोग यदि है वाक्य में तो उसके साथ में आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ठीक, आपने यहाँ लिखा है शैल रीओपेंड, तो विल शैल के साथ में जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो आपको ये बात पता है कि विल और शैल के साथ में आप यूज करते हो बी का और उसके साथ यूज करते हो वर्ब की थर्ड फॉर्म का। ये कब होता है? जब आप इसका पैसिव बनाओगे तो ये बनेगा, जब आप इसका पैसिव बनाओगे तो ये बनेगा। ठीक है, will shall plus be plus verb third. तो I the school shall reopened after summer vacations of one month, तो यहां पर आ जाएगा the school shall be reopened after summer vacations of one month. ठीक है, तो शैल बी रीओपेंड का प्रयोग होगा, शैल रीओपेंड का प्रयोग नहीं होगा। ठीक, अगले सवाल पर आते हैं। With cloud streaming people, with cloud streaming people can play games from a internet connect, connected device, avoiding the need for pricey dedicated hardware such as a game console. क्या होगा? आपने यहां देखा आर्टिकल ए का प्रयोग किया हुआ है और यहां यूज हो रहा है इंटरनेट। इंटरनेट में आई आ रहा है और साउंड भी वाउल साउंड ही आ रहा है, तो यदि वाउल साउंड का प्रयोग एक कहीं पर होता है, यदि वाउल साउंड का प्रयोग कहीं पर होता है तो उसके पहले क्या आता है? आर्टिकल। यदि वाउल साउंड का प्रयोग कहीं पर होता है तो उसके पहले क्या आएगा? आर्टिकल एन, ना कि ए। तो आप आर्टिकल ए एन का प्रयोग यहां करोगे, ना कि ए का। ठीक है, तो it will be part, part three में एरर हो जाएगा। With cloud streaming people can play games from an interconnected internet connected device, avoiding the need for pricey dedicated hardware such as game console. ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट कहता है the team played really well but they lose the game in the semi final minutes. कह रहा है the team played really well but they lose the game in the final minutes. What is the correct answer to this question? बताइए भैया। यहां पर आपने यूज किया है प्लेड, ये क्या है? वर्ब की सेकंड फॉर्म, यानी कि वाक्य हम किस में लिख रहे हैं? हम लिख रहे हैं पास्ट इंडेफिनिट में। हम किस में लिख रहे हैं? पास्ट इंडेफिनिट में। यदि हम पास्ट इंडेफिनिट में वाक्य को लिख रहे हैं तो यहाँ लूज की जगह क्या आना चाहिए?
क्यों? क्योंकि यह वाक्य पास्ट इंडेफिनिट में ही बनेगा। तो it will be the team played really well but they lost the game in the final minutes, ना कि लूज। ठीक है, तो यहाँ लूज की जगह क्या आ जाएगा? लॉस्ट। ठीक है, तो answer will be the team played really well but they lost the game in the final. ठीक, तो the team played really well but they lost the game in the final minutes जो है वो सही होगा लिखना। ठीक है, कोई दिक्कत? लॉस्ट द गेम ही लिखा जाएगा। अगला कहता है the institute have been divided into multiple departments. The institute have been divided into multiple departments. Basic सा सवाल है, आपको पता है हैज का प्रयोग हम करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए और हैव का प्रयोग हम करते हैं प्लूरल सब्जेक्ट के लिए। ठीक है, हैज का प्रयोग हम करते हैं सिंगुलर के लिए, हैव का प्रयोग करते हैं हम प्लूरल के लिए। आपने यहाँ क्या देखा, सब्जेक्ट हमारा क्या है, सिंगुलर। यदि यह सिंगुलर है तो यहाँ क्या आ जाएगा, हैज। तो it will be the institute has been divided into multiple departments, ना कि have been divided into multiple. ठीक, आगे, too much seriousness hardens the world pinning it down with rules. क्या होगा? Too much seriousness hardens the world pinning it down with rules. क्या होगा आंसर? देखिए आपने यहाँ लिखा है टू मच, टू मच की जगह आ जाएगा टू मच। ठीक है, it will not be too much, it will be too much. ठीक है, तो it will be too much seriousness hardens the world pinning it down with. ठीक है, आप ध्यान रखिए टू मच होता है, टू मच नहीं होता है, बेसिक सी बात है। आपको एक रूल जरूर ध्यान रखना है, क्या? टू मच और मच टू। जैसे टू मच का प्रयोग होता है वैसे ही मच टू का प्रयोग भी होता है, लेकिन ध्यान क्या रखना है आपको, एम के बाद क्या आता है, एम के बाद आता है एन, तो एन, एन फॉर क्या होता है, नाउन। ठीक है, और मच टू एडवर्ब है तो इसके साथ में आता है एडजेक्टिव। ठीक है, तो ध्यान रखना पड़ेगा, टू मच के साथ आता है नाउन एंड मच टू के साथ आता है adjective. Seriousness, N E double S लगा है तो ये क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ में क्या आएगा, टू मच। ठीक है, तो too much seriousness hardens the world pinning it down with rules. ठीक है, तो यहां पर ध्यान रखना है, यहां पर टू मच के बाद में नाउन आ रहा है, that is correct. Much too के बाद एडजेक्टिव आता है। For example, he is too much frugal He is, हमने लिखा he is too much frugal. अब इस वाक्य में आपको पता करना है क्या ये सही है या गलत है। हमने लिखा he is too much frugal, तो क्या ये सही है या गलत है? फ्रूगल क्या है? फ्रूगल आपका एडजेक्टिव होता है, फ्रूगल आपका एडजेक्टिव होता है, ठीक। तो एडजेक्टिव के पहले क्या आएगा? मच टू, ठीक है। बात समझ में आई? क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगर डिटेल में पढ़ना है एडवर्ब चैप्टर में जाइएगा, एडवर्ब चैप्टर में इस पॉइंट को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने, ठीक है। The boy whose the sister is ill has left, ये वाला कंसेप्ट बहुत ध्यान से समझ लो, बहुत बार मुझे इससे सवाल आते हैं, बहुत बार आते हैं। क्या लिखा है? The boy dash the sister is ill has left. एक बात ध्यान से समझिए, ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर समझो पहले तो क्या है। सेंटेंस का स्ट्रक्चर है, एक दो दो तीन बातें इसमें समझिए ध्यान से आप लोग। पहले तो हु, हुज और हुम में डिफरेंस समझ लो। हु होता है सब्जेक्टिव केस, हु होता है सब्जेक्टिव केस, हुज होता है जेनेटिव केस या फिर पॉजेसिव केस आप कह सकते हो इसे, ठीक। और हुम होता है आपका ऑब्जेक्टिव केस, ठीक है। हु होता है सब्जेक्टिव केस, हुज होता है जेनेटिव केस, पॉजेसिव केस, और हुम होता है ऑब्जेक्टिव केस, ठीक। अब मेरी बात ध्यान से समझो, हुज क्या होता है? जैसे यदि मैं लिखूं whose book is this, whose car is this, या किसकी कार है, तो यहां पर पोजीशन की बात हो रही है तो आपने हुज लिखा, ठीक है। समझो ध्यान से, ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर, द बॉय हैज, ये स्ट्रक्चर इस तरीके, इस तरीके का है, द बॉय हैज लेफ्ट, ठीक है, the sister is ill. Sentence का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार है, दो अलग अलग वाक्य हैं, the boy has left, the sister is ill, यानी कि जो इस वाक्य का आधा सेंटेंस है वो यहां लिखा है, ये वाक्य बीच में घुसा है। घुसा क्यों? क्योंकि भैया हु और हुज की ऐसी विडंबना है, ये उन्हीं के साथ लगेंगे, इनके जो एंटीसीडेंट होते हैं ये उनसे ही चपक जाते हैं जाके।
ठीक, अगर हम इस तरीके से लिखें the boy has left whose the sister is ill या हुम सिस्टर इज इल, तो नहीं बनेगा, क्योंकि हुम का एंटीसीडेंट लेफ्ट हो जाएगा इन दैट केस। तो यहां पर आप देख पा रहे हो कि द बॉय हैज लेफ्ट लिखा हुआ है, द सिस्टर इज इल लिखा हुआ है, और मैंने आपको पढ़ाया है कि हु आता है तो उसके बाद हेल्पिंग वर्ब या फिर मेन वर्ब आती है, और हुज आता है, सॉरी हुम आता है तो उसके बाद में हुम आता है तो उसके बाद में आती है आपकी अनदर सब्जेक्ट, हुम आता है तो उसके बाद में आता है अनदर सब्जेक्ट। ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है अच्छे से। हु का प्रयोग हम कब करते हैं, जब वाक्य के उससे, जब हु के बाद में अगर हेल्पिंग वर्ब आ रही है, सॉरी हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब आ रही है तो आप यूज करते हो हु का, और यदि आप अनदर सब्जेक्ट की बात करते हो तो आप यूज करते हो हुम का, करेक्ट है। तो boy dash sister is ill has left, तो यहां पर आप देख पा रहे हो कि अगर आप ध्यान से दो ये क्या है, अनदर सब्जेक्ट है, तो क्या हो जाएगा यहां पर हुम आ जाता है। The boy whom the sister is ill has left. बात समझ में आई? तो एरर जो होगा वो पार्ट वन में होगा, whose the sister is left नहीं होगा, the boy whom the sister is ill has left correct हो जाएगा। ठीक है, कंफ्यूजन क्या होता है? कंफ्यूजन ये होता है आप में से कई लोगों को कि मैंने पढ़ाए होते दो तीन केस मैं बता देता हूं एक बारी। He killed a guy dash sister was ill. Killed रहने दो यार, हेल्प कर दो, क्यों इतना हिंसक होना, ठीक है। He helped, he invited a guy was a teacher. ठीक है, एक तो ये हो गई बात। तीसरा हो जाता है he invited a guy dash everybody said is a teacher. अब मैंने पढ़ाया होता है कि भैया हु आएगा आपका जब, तो उसके बाद आता है हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब, और हुम जब आता है तो उसके बाद आता है अनदर सब्जेक्ट। यही तो मैंने पढ़ाया है, ठीक। अब इसमें इस आधार पे आप तुरंत देखते हो सिस्टर लिखा है अनदर सब्जेक्ट, तो आप लगा देते हो हुम, यहाँ हेल्पिंग वर्ब लगा है तो आप लगा देते हो हु, यहाँ अनदर सब्जेक्ट लगा है तो आप लगा देते हो हुम।
अब मैंने पढ़ाया था कि ये जो everybody said, he said, they said, इस प्रकार से यदि कुछ लगता है तो उसके बाद आप देखते हो कि क्या ये सेंटेंस हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा है, तो मैंने बताया कि ये बीच में घुसा हुआ है, इस वजह यहां से हेल्पिंग वर्ब मान लो तो फिर ये हुम नहीं होता है, ये हु हो जाता है। यही मैंने पढ़ाया था, इसमें ही सबको डाउट आता है कि ये बात तो क्लियर हो जाती है। अब आप इस रूल को ले आते हो यहां पे कि भैया देखो सर आपने बताया था जिस प्रकार से द सिस्टर इज इल बीच में घुसा हुआ है और फिर देखो ये हेल्पिंग वर्ब लगा है तो यहां पर हमें लगा देना चाहिए who, the boy who sister is ill has left, but आपने यहां पे तो हुम बता दिया। क्यों बताया, समझो मेरी बात ध्यान से, क्यों बताया। यहां पर आप देखो तो ये पूरा वाक्य कंप्लीट था, ठीक, इसका आधा हिस्सा यहां लिखा हुआ था, ये बीच में घुसा हुआ था। जब आप इस वाक्य पे देखते हो तो देखते हो कि यहां पर ये वाक्य कंप्लीट नहीं है, सिर्फ एक शब्द लिखा है और इस वाक्य का आधा हिस्सा यहां लिखा हुआ है, समझे, और ये वाला वाक्य अलग से घुसा हुआ है। तो थोड़ा सा स्ट्रक्चर में डिफरेंस है। आप देखो द बॉय हैज लेफ्ट, और यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर ये वाक्य पूरा लिखा हुआ है, ही इनवाइटेड अ गाय, यहां ये बात पूरी लिखी हुई है, ठीक है। इस वजह से यहां पर हुज आएगा, कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। द बॉय हैज लेफ्ट यहां लिखा हुआ है, द सिस्टर इज यहां लिखा हुआ है, ये अनदर सब्जेक्ट है, तो हुम हुम आ जाएगा, बात खत्म हो जाती है, ठीक है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं किसी को? ठीक, चलो। If he had paid attention to the announcement, he had not missed the train. बहुत पॉपुलर और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। क्या है ये? पास्ट कंडीशनल का सवाल है, ठीक। पास्ट कंडीशनल में मैंने आपको पढ़ाया है कि इफ वाले वाक्य में सब्जेक्ट के साथ लगाते हो हैड, उसके साथ लगाते हो वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके साथ लगाते हो ऑब्जेक्ट, ठीक। दूसरे वाले वाक्य में आप लगाते हो सब्जेक्ट, उसके साथ लगाते हो आप could have, would have, should have, might have, इस प्रकार से। उसके साथ आप लगाते हो वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके साथ आप लगाते हो ऑब्जेक्ट, ठीक, correct. If he had paid attention लिखा हुआ है या हैड नॉट लिखा हुआ है, क्या होगा? He would not have missed the train. तो यहां पर आ जाएगा if he had not paid the attention paid attention to the announcement, he if he had paid the attention to the announcement, he would have not missed the would not have missed the train, ठीक है। तो एरर हो जाती है पार्ट वन, ठीक। कई लोग कहते हैं कि सर इसको बदल दें, इसको यही रहने दें, इसको चेंज कर दें। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते हो, मीनिंग नहीं बदलना होता है। आप हमेशा ग्रामर चेंज करोगे, मीनिंग नहीं बदलोगे कभी। अगला कह रहा था space agency wanted to test with a chimp before orbiting astronaut in a Mercury capsule. क्या होगा आंसर बताओ? Very simple question, very obvious error. क्या है?
पकड़ लिया होगा आपने इसमें एरर अब तक। क्या लिखा हुआ है? एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट में ये क्या है? वाउल है, वाउल साउंड है, तो ए की जगह क्या आ जाएगा? एन। ठीक है। So the space agency wanted to test with a chimp before orbiting an astronaut in a Mercury capsule. ठीक है, एन एस्ट्रोनॉट आएगा, अ एस्ट्रोनॉट नहीं आएगा। एन एस्ट्रोनॉट इज करेक्ट। ठीक, देखो लिखा भी हुआ था ऑप्शन में। He is better looking hero in the entire film industry. He is better looking hero in the entire film industry. आप उस व्यक्ति को एंटायर फिल्म इंडस्ट्री में मौजूद लोगों से कंपेयर कर रहे हो। ठीक, आप इस व्यक्ति को एंटायर फिल्म इंडस्ट्री में मौजूद लोगों से कंपेयर कर रहे हो। यदि आप उसे आप एंटायर फिल्म इंडस्ट्री में मौजूद लोगों से कंपेयर कर रहे हो तो बेटर क्यों लगा रहे हो? बेटर क्या है आपका? बेटर है कंपैरेटिव डिग्री। और कंपैरेटिव डिग्री आप किसके साथ लगाते हो? जब आप कंपैरिजन करते हो दो लोगों में, दो से अधिक के लिए आप कंपैरेटिव डिग्री नहीं लगाते हो। क्या लगाते हो? सुपरलेटिव डिग्री। ठीक, सुपरलेटिव डिग्री आप लगाते हो, तो यहाँ बेटर की जगह पे क्या आ जाएगा? Best. He is the best looking hero in the entire film industry. ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? He is the best looking hero in the entire film industry. यहाँ पर दैन लगा दिया इन्होंने, इसकी जरूरत नहीं थी। ठीक, my father told me that in his childhood he was walking to school every day. मेरे पिताजी ने मुझे क्या बताया कि बचपन में वो, चाइल्डहुड में वो वॉक करते थे स्कूल के लिए डेली करते थे। यानी कि आप क्या बता रहे हो? एक हैबिट बता रहे हो। कैसी हैबिट बता रहे हो? पास्ट हैबिट बता रहे हो। ठीक है, पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए आप यूज करते हैं यूज्ड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का। ठीक, पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए आप किसका यूज करते हैं? यूज्ड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का। So my father told me that in his childhood he was walking की जगह आप पे आ जाएगा ही यूज्ड टू वॉक। ठीक है, he used to walk to school every day. बात समझ में आई? So it will be my father told me that in his childhood he used to walk to school every day is correct. ठीक है, was walking की जगह पे आ जाएगा he used to walk.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Ravi will go to the England, Ravi will go to the England, what is the answer to this question बताइए। तो वेरी गुड क्वेश्चन, ध्यान रखिए। Ravi will go to the England, what is the answer to this question बताइए। तो बेसिक सी बात है कि किसी भी नेम ऑफ नेशन के पहले, नेम्स ऑफ नेशन के पहले आर्टिकल दा का प्रयोग नहीं होता है। लेकिन when you talk about the group of island और अ ग्रुप ऑफ समथिंग, तब आप आर्टिकल का यूज कर सकते हो। जैसे इंग्लैंड की जगह पे अगर आप लिखो ग्रेट ब्रिटेन, तो आप आर्टिकल का यूज कर सकते हो। ठीक, इंडिया के नाम के पहले आर्टिकल द यूज नहीं होगा। लेकिन जब आप यूएई की बात करते हो या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बात करते हो तो इनके आगे आप आर्टिकल द का यूज कर लेते हो। ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप ऑफ स्टेट्स हो गए, तो यहां पर द इंग्लैंड नहीं होगा, आंसर आपका Ravi will go to England जो है सही होगा। ठीक है, द इंग्लैंड नहीं लिखा जाता, इंग्लैंड हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। ये आपका एरर का क्वेश्चन है, स्पेलिंग error correction का क्वेश्चन है। फोर्सेस नहीं होता पहली बात तो, तो ये गलत है। फोर्सेस यहाँ ठीक है, यहाँ सही है, यहाँ सही है। दैट जनरेट कंडीशंस, कंड्यूसिव होता है, कंड्यूसिव की स्पेलिंग गलत है, ये वाला गलत हो गया, ये गलत हो गया। कंड्यूसिव की वाली स्पेलिंग गलत है, कंड्यूसिव की थर्ड स्पेलिंग सही है, आंसर हो जाएगा थर्ड हमारा। ठीक है, इसमें कुछ खास नहीं था। When Nisha will have finished her task, आप इस सवाल को देख पा रहे हो, यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, इंटरोगेटिव लगाया हुआ है, क्वेश्चन मार्क है। ठीक, एक बात ध्यान देनी है, मैंने आपको बताया है कि व्हेन एज अ कंजंक्शन जब यूज होगा तब उसके साथ में आप विल या शैल का प्रयोग नहीं करोगे, लेकिन व्हेन एज एन एडवर्ब जब यूज होगा तब आप उसमें विल का प्रयोग कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो ये विल कहाँ आएगा, सब्जेक्ट से पहले। तो आंसर क्या होगा, when will Nisha have finished her task, when will Nisha have finished her task, तो आंसर आ जाएगा fourth, when will Nisha have finished her task. ठीक, if you work hard you secure good marks, क्या लिखा हुआ है, इफ यू वर्क हार्ड, आपने क्या किया है, इफ के साथ में प्रेजेंट इंडेफिनिट का प्रयोग किया है। इफ के साथ में प्रेजेंट इंडेफिनिट का प्रयोग कब होता है, इफ के साथ में प्रेजेंट इंडेफिनिट का प्रयोग होता है फ्यूचर कंडीशनल टेंसेस सेंटेंस में। फ्यूचर कंडीशनल में क्या होगा, अगर यहाँ इफ के साथ प्रेजेंट आ रहा है तो आप अगले वाले वाक्य में फ्यूचर टेंस का प्रयोग करेंगे। ठीक, तो यहाँ यू सिक्योर की जगह पे क्या आ जाएगा, यू विल सिक्योर आ जाएगा। तो आंसर आ जाएगा fourth part, if you work hard you will secure good marks, सही होगा हमारा। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बता रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है the new software consist from several features and tools. The new software consists from several features and tools. तो ध्यान दीजिए, consists from नहीं होता है, consists of होता है, ठीक। Consists of होता है और comprises के साथ में of नहीं लगता है, comprise of नहीं होगा। Comprise का मतलब ही होता है consist of, ठीक। This class comprises 40 students, ठीक है। This class comprises 40 students, this class consists of 40 students, ठीक। But when passive की बात आएगी, सेंटेंस का नेचर पैसिव होगा, तब आप कंप्राइज्ड ऑफ लगा सकते हो, ठीक है। पैसिव के केस में आप कंप्राइज के साथ ऑफ लगाते हो, एक्टिव वॉइस में आप नहीं लगाते, ठीक। 108, my daughter was invited to lunch hosted by the governor at his residence. My daughter was invited to lunch hosted by the governor at his residence. क्या आंसर होगा? My daughter was invited on lunch कह सकते हो, to lunch लिखना गलत है। My daughter was invited on lunch hosted by the governor at his residence. ठीक। Question number nine, one zero nine. She has bought a car two years ago. क्या होगा? मैंने आपको बताया है, यदि वाक्य में ago, yesterday, last night, last month, इन सब का यूज होता है तो वाक्य किसमें होगा? पास्ट इंडेफिनिट में, ठीक। पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज होगा। यहाँ पे क्या लिखा है? हैज बॉट नहीं होगा, आंसर हो जाएगा पार्ट वन में, she bought a car two years ago. When I was in high school, I participated in several extracurricular activities such as the debate team and the school newspaper, which helped me develop my communication and writing skills. बताइए, When I was in high school, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। I participated in several extracurricular activities, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। Such as the debate team and the school newspaper, ठीक है। Which helped me developed my uh, communication. तो पहली बात तो सिमिलर सवाल हम लोगों ने पहले के वीडियो में भी किया था, पूरा वाक्य पास्ट में है तो यहाँ which help की जगह क्या आ जाएगा? Which helped हो जाएगा यहाँ पे।
एक बात। दूसरी बात मैंने आपको पढ़ाया है क्या, see, hear, watch, feel, make, know, let and bid. इन सब के साथ में क्या आता है? इन सब के साथ में आता है बेयर इन्फिनिटिव। बेयर इन्फिनिटिव का मतलब क्या होता है? Infinitive without to. Infinitive without to का मतलब क्या होता है? आप यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करोगे। यदि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करोगे तो डेवलप्ड नहीं होगा, क्या होगा? डेवलप। ठीक है। So when I was in high school, I participated in several extracurricular activities such as the debate team and the school newspaper, which helped me develop, which helped me develop my communication and writing skills. तो आंसर जो है आपका थर्ड सेकंड पार्ट में हो जाएगा एरर। क्लियर है, यहाँ तक बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 111 कह रहा है the cholera is a frightful disease. नाम ध्यान दीजिए एक चीज, names of diseases. Articles chapter पूरा घोट के पी जाइए, बहुत बार बहुत क्वेश्चंस आर्टिकल से पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, सीजीएल, cpo, chsl सब में पूछे जा रहे हैं। नेम्स ऑफ डिसीज के पहले आप आर्टिकल द का प्रयोग नहीं करते हैं, तो यहां पर द कॉलरा नहीं होगा, cholera is a frightful disease होगा। ठीक है। The twins are often told that they are resembling each other. क्या आंसर है इस सवाल का? देखिए, कुछ वर्ब्स होती हैं जो कि आपकी स्टेटिव वर्ब्स होती हैं। अधिक जानकारी के लिए टेंस चैप्टर अवश्य पढ़ें, टेंस में मैंने करवाया हुआ है। स्टेटिव वर्ब्स का जो प्रयोग है वो आप हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट या इंडेफिनिट या फिर परफेक्ट टेंसेस में ही करते हो, नॉट प्रेजेंट बट इंडेफिनिट या फिर परफेक्ट टेंसेस में ही करोगे, प्रोग्रेसिव टेंस में नहीं करोगे एटलीस्ट। प्रोग्रेसिव यानी कंटिन्यूअस टेंस। आपने लिखा है रिजेम्बलिंग, तो रिजेंबल की रिजेम्बलिंग की जगह क्या आ जाएगा? Resemble. The twins are often told that they resemble each other. That's it. Answer आ जाएगा हमारा पार्ट सी, सॉरी। ठीक है। Next, the weather is cold tonight than it was yesterday. वाक्य में प्रयोग हुआ है then का। Then का यदि वाक्य में प्रयोग होता है तो आप क्या यूज करते हो? कंपैरेटिव डिग्री। यदि कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग हो रहा है तो कोल्ड की जगह क्या आ जाएगा? कोल्डर। ठीक है, तो the weather is colder tonight than it was yesterday, यहां पे कोल्डर का प्रयोग होगा। ठीक है, बात समझ में आ गई? ठीक है, क्लियर है, यहां तक बात समझ आया जितना हमने पढ़ा?
ठीक, ऑलराइट, तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखेंगे। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं error correction के क्वेश्चंस। अभी हमने कवर किए हैं error detection के क्वेश्चंस, अगले वीडियो में हम कवर करेंगे error correction के क्वेश्चंस। जितने भी error correction के क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग अगले वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.